राम राम Arjun भाई, क्या हाल चाल?
<laughs> राम राम, तेरी सांस तो ऐसे थी स्लो इंटरव्यू स्टार्ट कर रहा हो कोई।
स्लो ही है करें यार, अड़े स्लो चल करें अपने।
<laughs> वो एक कहानी किस्सा था ना, किसी ने, क्या नाम है, मॉर्गन फ्रीमन, उनसे किसी इंटरव्यू में पूछा था कि आवाज़ में दम कहाँ से लेकर आए, तो कहते स्टार्ट करने से पहले एक बार एक्सहेल कर लो, जैसे आप यॉन कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
<laughs>
कुछ भी। <laughs>
तो तूने किया तो स्टार्ट।
तो भाई दूसरी पुस्तक आ गई है आ, Neeraj Chopra पे, Arjun की, <clears throat> from Panipat to the podium. तो ये Neeraj Chopra पे जो पुस्तक लिखने का जो सफ़र है वो कैसे शुरू हुआ? एकदम आप Haryana पे लिख रहे थे, the land of the gods, तो उसके बाद मेरे को लग रहा है कि उसके बाद एक रीसेंट हिस्ट्री पे भी पुस्तक लिखने का मन था, तो ये Neeraj Chopra पे कैसे फोकस हुआ?
एक्चुअली जब हम लास्ट टाइम भी कॉन्वर्सेशन में थे, उसके अंदर भी ये बात डिस्कस हो रही थी कि over the next few months हम लैंड ऑफ द गॉड से रिलेटेड uh, कोई भी मतलब उसके सेक्शंस को भी अच्छे अलग से डिस्कस करेंगे, डाइसेक्ट करेंगे, क्रिटिकली एनालाइज करेंगे।
हम्म। हम्म।
But land of the gods के बाद इनफैक्ट बुक उस वक्त एडिटिंग के प्रोसेस में थी, रादर फाइनल एडिट्स के प्रोसेस में थी, और ओलंपिक्स हुए।
हम्म।
ओलंपिक्स के टाइम पर वो Haryana Thinkers Forum से हमने एक कॉन्वर्सेशन भी करवाया था, संदीप सिंह जी को बुलाया था, जिसके अंदर Haryana के ओलंपिक स्टार्स के बारे में और हाँ उसके बारे में कॉन्वर्सेशन में, हाँ ओलंपिक्स से पहले की बात।
हम्म। वो पहले वाला था, हाँ। हम्म। ओलंपिक से पहले की बात है। हम्म।
फिर उसके वो हफ्ता की था, हफ्ते के अंदर ओलंपिक्स हो गए, और ओलंपिक्स ये सत्रह अठारह दिन का जो अफेयर था उसके अंदर नेचुरली हम you know if you remember कि बड़े सारे होपफुल मेडल होपफुल्स थे जिनको हम एंटिसिपेट कर रहे थे कि इस बार, क्योंकि स्कीम्स भी बड़ी अच्छी आई हैं, सपोर्ट भी बहुत मिला है, प्रिपरेशन के लिए ठीक ठाक से टाइम मिल गया था, और कोविड की वजह से सिचुएशन बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो गई थी।
हम्म। हम्म, दस बारह का था। हम्म। हम्म।
बट ओलंपिक्स फाइनली जब हुए तो बड़े सारे मेडल होपफुल्स थे हमारे यहाँ, but all of a sudden we saw के some our star players not doing well, and उस वक्त कोई ऐसा इतना लंबा चौड़ा ये नहीं था मेरा कि भाई I work on somebody's biography, but ये था कि उस टाइम पे like I remember telling you in the last conversation कि कंटेम्प्रेरी Haryana जो है और उसके अंदर कौन कौन से डिफरेंट एंगल्स हैं, डिफरेंट स्टोरीज हैं, डिफरेंट पीपल पर्सनालिटीज़ हैं जिन्होंने मॉडर्न Haryana के लिए किसी ना किसी तरह से या तो कंट्रीब्यूट किया है या फिर मॉडर्न Haryana को किसी ना किसी तरह का एक इंस्पिरेशन दिया है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो मॉडर्न Haryana की स्टोरी डिस्कस कर रहे होते हैं उसके अंदर ज़रूर ही स्पोर्ट्स का एक एंगल ज़रूर आता है, और ये कंटेम्प्रेरी Haryana या Haryana से रिलेटेड जितने भी डिस्कशंस हैं उसके अंदर स्पोर्ट्स ना डिस्कस हो ऐसा हो नहीं रहा।
हम्म।
या तो रणदीप हुड्डा जी डिस्कस होते हैं <laughs> या स्पोर्ट्स डिस्कस होता है।
हम्म।
तो उसी वक्त मैं स्पोर्ट्स हिस्ट्री ऑफ Haryana पर एक एस्से पे काम कर रहा था, एंड नेचुरली Haryana से जितने होपफुल्स थे, जितने प्रॉस्पेक्ट्स थे, Neeraj के बारे में पहले भी लिखना चाह रहा था, you know not just as Neeraj biography but that कि एक अनकन्वेंशनल स्पॉट है Javelin, जिसके अंदर a boy from Panipat is doing pretty well and he had already won many accolades, awards वगैरह बड़े जीत चुका था, दुनिया भर के अंदर नाम वगैरह हो चुका था इसका बाय द टाइम, मतलब Arjun अवार्डी भी था ये, uh, तो ये सारी की सारी डिफरेंट चीज़ें थी जो लिखना का जब स्पोर्ट्स हिस्ट्री पे रिसर्च कर रहा था तब ये बात uh, दिमाग में थी।
हम्म। हम्म।
बट अलॉन्ग साइड फोगाट सिस्टर्स भी थी, अलॉन्ग साइड शाहबाद की भी कहानी थी कि कैसे वहाँ पे हॉकी स्टार्स बन रहे हैं, भिवानी कैसे क्यूबा यू नो बना हुआ है, एंड यू नो सिमिलरली रोहतक के अंदर, हिसार के अंदर, सोनीपत के अंदर कि कल अलग अलग क्या स्पोर्ट्स स्टोरीज डेवलप हो रही हैं और कैसे और क्यों Haryanvi are excelling so well in different sports.
बॉक्सिंग का। हम्म।
उस बीच में I remember Neeraj, smart young lad from Panipat,
Another smart young lad.
दोबारा सुनिएगा। <laughs> तो smart young lad from Panipat threw this javelin which went far and won a gold medal.
Hmm.
Now this gold medal हम बहुत आसान हो जाता है कि as a consequence of that media glare ने इतना ज़्यादा उसको हाईलाइट कर दिया, या मीडिया ग्लेयर के अंदर सब कुछ, you know everything else was
Achievement तो वैसे भी बहुत ज़बरदस्त, बहुत बड़ी।
बहुत बड़ी है। मतलब मैं वही कह रहा हूँ कि मीडिया ग्लेयर ने जो कवर किया ना वो रिजल्ट कवर किया, बट जो उसके पीछे की बैक स्टोरी है वो कहीं पर डिस्कस नहीं हो रही थी, और अगर डिस्कस हो रही और बिट्स एंड पीसेस के अंदर भी बड़े आ, मतलब tier three tier four questions discuss हो रहे थे कि
बिट्स एंड पीसेस में हो रही थी। हाँ, वो तो खैर उसका तो मिर्च मसाला है ही फिर।
नहीं। और दूसरी बात ये भी है कि बहुत लोगों को पता भी नहीं था Javelin स्पोर्ट के बारे में।
हम्म। हम्म।
इनफैक्ट आई रिमेंबर कि उसी रात या अगले कुछ दिन, और इनफैक्ट बुक की रिसर्च के वक्त ना went through a lot of these interviews, और ऐसा लगा था कि लोगों को पता ही नहीं है, लोग क्योंकि अभी अभी मेडल जीता है, जल्दी से इंटरव्यू करना है, किसी को पता नहीं है, तो भाई इनडायरेक्टली उसी से जानना चाह रहे थे कि उसके जवाब में पता चल जाए कि Javelin थ्रो कैसे करते हैं, Javelin होता क्या है, Javelin लंबा कितना होता है, Javelin थ्रो कैसे करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो, ये सारी चीज़ें हुई थी, बट इसकी जो इतनी लंबी बैक स्टोरी है वो बैक स्टोरी भी कवर करना ज़रूरी था, और उस तरफ दिमाग धीरे धीरे बटना स्टार्ट हो गया कि अरे मतलब Neeraj वन और Haryana का एक लड़का मतलब गोल्ड लेकर आया, because that is zenith.
We've had Olympians जिन्होंने ब्रॉन्ज जीता, गोल्ड जीता, या फिर गोल्ड नहीं ब्रॉन्ज जीता, सिल्वर जीता, और गोल्ड अगर जीता तो इंडिविजुअल स्पोर्ट इवेंट्स में जीता, ओलंपिक्स में नहीं जीता।
नहीं गोल्ड नहीं जीता हाँ ब्रॉन्ज सिल्वर हाँ। हम्म हम्म
uh, तो इस तरह के बड़े सारी ऐसे स्टोरीज चल रही थी जो मैं रिसर्च कर रहा था, और उस बीच में जो जेनिथ था वो Neeraj Chopra बने, because Neeraj Chopra won the gold medal at Olympics, which has been a long ambition, a long, long hope of multiple Indian sportsmen going back and again, uh, you know, खेलने के लिए वहाँ पे।
हम्म।
तो वो अब I remember Gurgaon में था मैं, uh, एक मित्र है हमारे म्यूचुअल, उसके साथ डिस्कशन सी हो रही थी कि क्या करना है, you know, कौन जीतेगा स्पोर्ट्स में, कौन जीतेगा ओलंपिक्स में मेडल। वो सारे कॉन्वर्सेशन चलते हुए किसी ने क्या हाँ Neeraj शायद ब्रॉन्ज ले आएगा, Neeraj भी एक होपफुल है, इस तरह की बात होनी स्टार्ट हो गई थी।
हम्म हम्म।
वो Neeraj वन गोल्ड। फिर उसके बाद दस पंद्रह दिन बाद में ठीक है, you know, लड़के की लाइफ चेंज होगी, क्योंकि पानीपत में था मैं उस वक्त, रिसर्च पर्पज से पानीपत में था, तो न्यूज़पेपर्स या फिर व्हाट्सएप पे या फिर यूट्यूब पे किस्से कहानियाँ चल रहे थे, बड़ी सारी स्टोरीज आ रही थी उसकी। एंड I could see क्या मतलब you know एक लड़के का कैसे जीवन ट्रांसफॉर्म हो गया है overnight, he is a sensation, sensation बन चुका था वो।
गाँव के छोरे का हाँ।
तो उस वक्त ऐसा कोई दिमाग में नहीं आया, बट ये पंद्रह बीस दिन बाद पब्लिशर्स के दिमाग में आया कि यार you know एक पानीपत से ही तुम हो, पानीपत से वो है, एक बायोग्राफी हो सकती है क्या? तो मेरे लिए ये स्टार्टिंग के अंदर एक क्वेश्चन था, क्योंकि मैं लैंड ऑफ द गॉड्स पे काम कर रहा हूँ। लैंड ऑफ द गॉड्स के अंदर हिस्ट्री डिस्कस हो रही है Haryana की, and land of the gods खत्म होती है कंटेम्प्रेरी, मतलब मॉडर्न डे पे, बट मॉडर्न डे को एनालाइज करने के लिए I am working on another book.
हम्म हम्म।
So उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है स्पोर्ट्स हिस्ट्री। तो स्पोर्ट्स हिस्ट्री के का जो नेचुरली जो जेनिथ बना वो ओलंपिक गोल्ड मेडल बना, जो Neeraj Chopra लिख रहा है। सो Neeraj की बायोग्राफी की तरफ काम करना स्टार्ट हुआ।
तो ये स्पोर्ट्स जो कल्चर है देखो स्पोर्ट्स का कल्चर तो Haryana में बहुत पहले से है ठीक है।
हम्म
कल्चर एक दिन में नहीं बनता है या एक दशक में नहीं बनता है वो एक बहुत शुरू से ही है। अ, लेकिन ये जो मेडल जीतने का सिलसिला जो शुरू हुआ वो अभी हुआ है इक्कीसवीं सदी में सदी में ही ठीक है।
हम्म
उससे पहले नहीं था। तो क्या बदलाव आया जिससे Haryana में लोग सडनली मतलब मेडल लाने लग गए? 2008 से ये सिलसिला शुरू हुआ था एकदम से।
हम्म सो Haryana में जो स्पोर्ट्स की कहानी है उसकी शुरुआत या उसका जो हिस्ट्री है ना, लॉन्ग हिस्ट्री इसलिए है क्योंकि Haryana हमेशा से एक लैंड रहा है और for long time, for centuries land रहा है जहाँ पे किसी ना किसी तरह का कॉन्फ्लिक्ट रहा है और फिजिकल एट्रीब्यूट्स को स्ट्रेंथन करने के पीछे एक मोटिवेशन थी जो सेल्फ डिफेंस भी हुआ करती थी।
हम्म।
तो एट्रीब्यूट्स जो हैं वो सेवनटीन एटीन सेंचुरी डॉक्यूमेंट्स जो देखते हैं उसके अंदर रिपीटेडली अगर कास्ट को जो एक्सप्लोर करता है, कम्युनिटीज़ को कोई एक्सप्लोर करता है और सोशल लाइफ को या रूरल इंडिया को भी कोई एक्सप्लोर कर रहा है, मल्टीपल ऑथर्स, उन सबने इस बात को रिपीटेडली लिखा है कि इस रीजन के जो लोग हैं are tall stout men,
हम्म।
जिनके, क्योंकि काम ऐसा हुआ करता था, Haryana कोई वैसे कोई आज बना है धन धान्य वाला राज्य या फसल इतनी अच्छी हो रही है, वैसे तो सेमी एरिड स्टेट है काफ़ी ज़्यादा।
हम्म।
एंड एज अ कॉन्सिक्वेंस तो पैसा नहीं हुआ करता था, खेती करनी पड़ती थी, तो उस वजह से लोगों के शरीर भी बड़े सॉलिड थे। गाँव देहात के अंदर पहले से ही फॉर लॉन्ग टाइम एक ट्रेडिशन रहा है कि कोई अगर किसी स्पोर्ट में अच्छा करता है तो उसको वो जो रिस्पेक्ट मिलनी होती है, उसको जो अवार्ड करते हैं, वो किस तरह से उसको अप्रिशिएट करते हैं, किस तरह के उसके किस्से कहानी दूर दूर गाँव के अंदर सुनाए जाते हैं, वो हमेशा से रहा फॉर लॉन्ग टाइम।
हम्म।
उसकी मोटिवेशन क्या रही थी, उसके अंदर एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है मिलिट्री का। तो Haryana has been a you know ground, breeding ground for good soldiers in the army.
Hmm.
So from Afghan wars till you know First World War, Second World War, हमने कॉन्टिन्यूसली देखा है कि हरियाणवीज अलग-अलग रेजिमेंट्स के अंदर सर्व कर रहे हैं। उनको एक जो थियरी आती है वो मार्शल रेस थियरी आ जाती है, उसके ऊपर बड़ा डिबेट चलता है। Regardless, keeping all of that aside, ये ज़रूर है कि फिजिकल एट्रीब्यूट्स के बेसिस पर ही they made good soldiers.
Hmm.
All these military men who went abroad to serve, वो वापस आए विद न्यू एक्सपीरियंसेस, दुनिया देख ली, एक्सपोजर हुआ, चीज़ें समझ आई, ये समझ आया कि डिसिप्लिन क्या होता है, ये समझ आया कि स्पोर्ट्स का क्या रोल होता है, ये समझ आया कि लीडरशिप क्वालिटी कैसे स्पोर्ट्स से जनरेट की जा सकती है, ये समझ आया कॉम्पिटिटिव नेचर क्या होता है, कॉम्पिटिशन्स कैसे होते हैं, उनकी वजह से क्या कोई नौकरी मिल सकती है। ये सारे सारे एंगल्स, मल्टीपल एंगल्स प्ले में आए। और जब गाँव देहात में जाते हैं तो एक कॉन्वर्सेशन सी स्टार्ट होती थी पहले। अब I am not talking about today, मतलब सौ साल पहले अगर कॉन्वर्सेशन होती थी, चौपाल में बैठ के इमेजिन करो कि चार लोग बातें कर रहे हैं, फिर कोई बताता है कि भाई इस तरह के स्पोर्ट्स है, वहाँ पर किसी ने कैसा किया, या इस तरह के स्पोर्ट में लाहौर में कोई जीत कराया, कोई कहीं जीत कराया, तो इस तरह के बड़े किस्से हैं
और ये कुश्ती वाले कंपटीशन तो गाँव देहात में कब से ही चले आ रहे हैं, दंगल।
कब से चले रहे हैं, कब। हाँ, तो ये तो इनफैक्ट Neeraj की स्टोरी के अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट किस्सा है कि परिवार ने पहले नेचुरली सोचा था कि भाई ज़मीन से जुड़े हुए खेल खेलें, कबड्डी, कुश्ती, और ये कबड्डी कुश्ती पे तो गाने, खेल कबड्डी कुश्ती का, सो ये सारी चीज़ें थी।
हम्म। हम्म।
और Haryana के अंदर हमेशा से इसे अप्रिशिएट किया। अगर आप सिक्सटी सेवेंटी से कुछ लोगों से मिलें तो ये बात रिपीटेडली बोलते हैं कि स्पोर्ट खेलना और फिट होने का एक अलग सा नहीं, एक नेचर सा था, एक कॉम्पिटिटिव नेचर था गाँव के अंदर, लड़कों के अंदर, कि कौन, you know, वो कहते हैं ना सूटम सूट भाग ले, तो ये सूटम सूट मतलब रेस के अंदर कितना, ये दौड़ के अंदर कितनी स्पीड में भागा, उसका एक जनरल एक कॉम्पिटिटिव यू नो एटीट्यूड था लोगों में।
हम्म। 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 और वो होली पे जैसे मंदिरों में दंगल होते थे, वहाँ पे प्राइज मनी भी मिलती थी और अभी भी होते ही हैं।
दंगल होते हैं, हाँ
तो वो तो कल्चर तो है ही कभी से ही।
वो कल्चर है। और ये कल्चर ऐसे बड़े सारे किस्से कहानियाँ बड़े बूढ़े लोगों से पता चलती है कि कैसे एक गांव के अंदर कोई कबड्डी का प्लेयर था, उस कबड्डी के प्लेयर का किस्सा कहीं, जैसे सोनीपत का हो गया, उसका किस्सा चल रहा है, जींद में डिस्कशन हो रही है, जब फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब इस तरह की चीज़ें नहीं थी।
हम्म।
तो ये
और फिर वो दारा सिंह वाला जो दौर आया था उसके बाद तो
हाँ, सो ये हमेशा से ही ना मोटिवेशन थी और लोग आपस में इस तरह की, जैसे कोई जीत कर आया लेट्स से लाहौर के अंदर कोई मेडल आज़ादी से पहले, तो गांव की एंट्री पे या डिस्ट्रिक्ट ने उसे प्राइज़ दिया, अवार्ड किया, इज्जत की, माला पहनाई, घी के कनिस्टर दिए, ये सारी जो चीज़ें हुआ करती ये बड़ी अच्छी मोटिवेशन हुआ करती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट पेट तो नहीं भरता ना इससे। तो टिल अ सर्टेन पॉइंट ये करा जाता था, उसके बाद लोग अपने लिए एफर्ट होता।
तो उसके बाद जो बदलाव आया उस पे
हाँ, तो ये मोटिवेशन हमेशा, मतलब मोटिवेशन वहीं पे ख़त्म हो जाती थी।
हम्म।
इतना ज़रूर था कि अब अपने आप को फिट रखना है, तभी Haryana के अंदर योग का, तभी Haryana के अंदर सुबह सुबह आप जाओ चार बजे, मैं तो हाँ व्यायाम में सुबह सुबह चार साढ़े चार बजे बहुत बार गाड़ी लेकर Haryana को दौड़ते रहते हैं, हाईवेज पे दिखते हैं।
व्यायाम का हाँ। अखाड़े तो हैं, दौड़ते रहते हैं लोग और मिलिट्री की तैयारी करना शुरू कर देते हैं अठारह उन्नीस साल से भागना दौड़ना।
हाँ, तो ये ट्रेडिशन हमेशा से रहा है।
हम्म।
बट जो चेंज आया वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आया। वो क्या था कि इससे पहले कभी भी इस तरह की मोटिवेशन नहीं मिल रही थी कि भाई अगर आप मेडल जीत के आते हैं तो आपको कोई अच्छा significant sum of money as award from the government मिले, या कभी ये नहीं आया कि समाज के अंदर दूर दूर तक ना नौकरी मिल जाए या दूर दूर तक ख्याति हो, अब पुलिस के अंदर मिल जाए, रेलवे के अंदर जॉब मिल जाए, इस तरह के एंगल्स बड़े कम हुआ करते थे प्ले में।
नौकरी मिल जाए। हम्म।
बट ये चेंज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आना स्टार्ट हुआ, जिसके, जिसका कॉन्सिक्वेंस आपको ये देखने में, ऐसा नहीं है कि बस नौकरी पहले लग नहीं रही थी, लगती थी नौकरियां, बट अवार्ड मनी इतनी बड़ी नहीं हुआ करती थी, नौकरी में कंपटीशन बहुत हुआ करता था कि मतलब पांच लोग लगे पड़े हैं एक नौकरी के पीछे।
हम्म। हम्म।
सो वो मोटिवेशन धीरे धीरे बंदे को ना तोड़ देती थी कि यार अपने वैसी कोई प्राइवेट काम कर ले, कॉन्ट्रैक्ट में लग जा, खेती ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मल्टीपल एंगल्स थे।
हम्म। या खेती ठीक है। हम्म। हम्म।
बट ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जैसी आई at the break of the century, पहले एक ओम प्रकाश चौटाला जी हमारे मुख्यमंत्री थे, फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, फिर मनोहर लाल खट्टर जी। पिछले तीन सीएम्स ने कंसिस्टेंटली कॉन्टिन्यूसली Haryana के अंदर स्पोर्ट्स को इम्प्रूव करने के लिए काम किया। फर्स्ट कैसे कहता हूँ, ओम प्रकाश चौटाला ने सबसे पहले award money, significant award money, जैसे कर्नम मलेश्वरी की जो कहानी है कि when Karnam Malleswari won I believe in Sydney Olympics, तो वो हैं तो साउथ इंडिया से, but she got married into a family in Haryana, Yamunanagar से, तो उनको रिवॉर्ड किया, प्लॉट वगैरह की भी बात हुई थी जो कुछ टाइम मुद्दा सा भी चला था।
हम्म।
फिर उसके बाद भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने रिवाइज कर दी या स्पोर्ट्स पॉलिसी बनाई हम्म।
नई पॉलिसी बनाई थी, वो काफ़ी इफेक्टिव थी।
और स्पोर्ट काफ़ी इफेक्टिव थी।
हम्म।
उसने एक बड़ा एक नई जनरेशन ऑफ स्पोर्ट्स पर्सनस ले आए थे कि जो बार बार कंसिस्टेंटली वो उस मशीन के अंदर ना लड़के आते गए कि अब compete करेंगे compete करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक ना जनरल Haryana का थोड़ा माहौल सा भी ऐसा है।
हम्म।
मैं याद है मुझे, मैं हौज़ खास में एक फैंसी अपार्टमेंट के ड्राइंग रूम के अंदर कुछ बड़े ठाटे लोगों के साथ डिस्कशन ही चल रही थी। उन्होंने बोला था कि Arjun, Haryana वालों की ना तुम्हारी एक खासियत है कि पता नहीं कैसे सबके पास ना एक मैसेज पहुँच जाता है कि भाई ये करना है, तो सारे पीछे लग जाते हैं वो करने के।
ले लो ले लो ले लो।
<laughs> जैसे वो धरना हो जाए ठीक।
हाँ,
सो जैसे गवर्नमेंट सर्विसेज के पीछे वैसे ही स्पोर्ट्स के पीछे भी, तो एक जो धुन सी सवार हो जाती है, एक जोश सा, एक जुनून सर पे चढ़ जाता है कि भाई अब तो बस ये करना है।
हम्म। दोनों।
और उसी से
फैशन वाली बात हो गई ना, जिसका फैशन चल रहा है उसके पीछे पड़ गए तो वो तो हर सोसाइटी में ही होता है।
नहीं, पर Haryana के अंदर ऐसा होता है कि सारे सारे जवाक लग जाएं कि भाई अब तो करना है।
वो हम्म। हम्म।
सो, और बड़ी एप्टली मेरे को मतलब when when it was said मेरे को it clicked Fairlie well, क्योंकि हाँ कि चाहे वो गवर्नमेंट सर्विस हो चाहे स्पोर्ट्स में हो, तो स्पोर्ट्स के अंदर जैसे वो स्पोर्ट्स पॉलिसी की बात आई तो सारे बड़े ने बोलना स्टार्ट कर दिया घर पे कि भाई बच्चों को स्पोर्ट्स में डालेंगे नौकरी लग सकती है, कोई अगर पढ़ाई में इतना ठीक नहीं है तो उसको स्पोर्ट्स में डाल दो, उसमें कुछ हो जाएगा इसका।
हम्म। हम्म।
पहले पहले यही कहानियाँ किससे हुआ करते थे कि यार you know पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे ख़राब। सो उससे चेंज होकर धीरे धीरे आने लगा कि यार स्पोर्ट्स में भी अच्छा करेंगे तो there is good future, scope है, नौकरियां लग सकती हैं, रेलवेज में लग सकते हैं, कोई फोर्सेज में लग सकते हैं, कहीं सिलेक्शन हो जाएगा, स्पोर्ट्स कोटा के नाम पर कुछ मिल जाएगा।
scope है। हम्म।
सो वो सारी चीज़ें आने लगी। तो स्पोर्ट्स पॉलिसी आई, फिर स्पोर्ट्स पॉलिसी रिवाइज रिवाइज हुई, मॉनेटरी सम भी बढ़ गया, और फिर धीरे धीरे कुछ मेडल आए, फिर कुछ जिनके मेडल आए वो पॉलिटिक्स में घुस गए।
हम्म।
तो बड़ी सारी चीज़ें ऐसी हो रही है।
और 2008 में जब आया था मेडल तो उसके बाद काफ़ी पॉपुलैरिटी बढ़ गई, क्योंकि एक तो नौकरियाँ मिलनी शुरू हो गई। और मेरे को याद है 2007 में जब अ, मतलब क्रिकेटर्स का भी देखो ना, ये अपना शर्मा जी थे जो बॉलर थे फाइनल में, जोगिंदर शर्मा, तो उनको भी डीएसपी बना दिया था रोहतक में।
हम्म, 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 जोगिंदर, हम्म, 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 पुलिसमैन, हम्म, वो हैं बॉक्सर थे पुराने मनोज जी, मनोज कुमार, वो भी फिर
हाँ। तो मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ ओलंपिक्स में जीतने वालों का ही लगा है नौकरी, बहुत सारे लोगों का लगना शुरू हुआ, तो ये एक कल्चर बना है।
कल्चर बन गया, एक अच्छा एक सॉलिड एक ट्रेडिशन बन गया।
हम्म। हाँ।
बट you know viewers के लिए और जो लोग सुन रहे हैं उनके लिए ये बात ज़रूरी जानना है कि ऐसा नहीं है कि मोटिवेशन सिर्फ वो जॉब था, वो मोटिवेशन वो एक एडेड इंसेंटिव था।
हम्म।
कि अगर भाई नौकरी मिल जाएगी, if I excel in some sport और उसके वजह से मेरी को एक नौकरी लग जाएगी या उसके वजह से कैश मनी मिलेगा, तो वो एक एडेड इंसेंटिव है to work harder towards it.
हम्म। hmm. और वो काफ़ी बड़ा इंसेंटिव है Haryana में, अ, जहाँ पे जो सरकारी नौकरियाँ हैं वो बहुत, अ, मतलब प्राइज्ड एसेट है।
हम्म। हाँ, तो उस माहौल के अंदर लड़के लड़कियों को इस तरह का पुश मिलना वो एक अच्छा इंसेंटिव है, और जिस वजह से हमने वो ट्रांसफॉर्मेशन देखा कि अगर स्पोर्ट्स हिस्ट्री ऑफ Haryana अगर समझनी है तो वो जो ट्रांसफॉर्मेशन आया वो इस पूरे माहौल की वजह से आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट इस माहौल को सिर्फ ये ना देखा जाए कि that is the only motivation, that is a good incentive, but motivation पहले से थी, because लड़के अपना शरीर तो पहले से तोड़ रहे थे ना तैयारी करने के लिए, चाहे फोर्सेस के लिए तैयारी करनी हो चाहे किसी और गेम के अंदर, और गेम को एक जनरली भी अच्छा बोला जाता था।
हम्म। हम्म।
और स्पोर्ट्स का एक बड़ा अच्छा रोल इस वजह से भी हुआ क्योंकि जब क्रॉस बॉर्डर ट्रेड की वजह से, टेररिज्म की वजह से, नार्को टेररिज्म की वजह से ये ड्रग्स आना स्टार्ट हुए, तो गांव के अंदर एक ये बात होनी स्टार्ट हो गई थी कि भाई बच्चे बचाने हैं या फिर सही डायरेक्शन देना है तो इट इज़ इम्पोर्टेंट कि बच्चे खेल कूद में जाएं।
और बदमाशी का भी दौर आया था एक बार बहुत ज़्यादा, हर गांव में बदमाश होया करते हैं।
तो बदमाशी के तो दो, हाँ, तो वो तो एक ये भी देख लो ना, सरपंच कितने सारे सरपंच आपको रोहतक झज्जर बेल्ट में मिलेंगे जो पहलवान है, तो वो कुश्ती वाले भी लोग हैं।
हम्म।
तो that is one story, one एंगल.
और एक, एक ये भी मैं देख रहा हूँ कि जो सोसाइटल लेवल पे जो चेंज है ना वो अब तो बहुत ज़्यादा हो गया है, क्योंकि पहले क्या होता था कि लोग सोचते थे कि पढ़ाने पे कितना भी पैसा खर्च हो जाए वो ठीक है, लेकिन स्पोर्ट्स को ज़्यादा वो नहीं देते थे। आज मैं देख रहा हूँ कि गांव में जैसे एक, अ, अपना ही, अ, एक गांव का है लड़का, वो जीत के लाया है जूनियर चैम्पियनशिप, तो आर्चरी में उसका था और उसको, अ, मतलब सम्मान मिल रहा है, लोग जैसे परिवार वाले हैं या खाप वाले हैं वो सम्मान देते हैं, तो सोसाइटी में एक अलग लेवल बन जाता है। और उसके माँ बाप भी ये सोच रहे हैं कि भाई एक डेढ़ लाख का जो उसका वो आएगा आर्चरी का, तो वो सेटअप, अ, उसके लिए ला, लाना है। तो मतलब इतना पैसा, अ, सोच भी नहीं सकते थे कि दस पंद्रह साल पहले लोग कि भाई मतलब खेलों पे, खेलों के सामान पे इतना खर्च, मतलब एक बैट बॉल लाने में ही लोग कहते अरे <laughs> कोई ना ठीक है, तो वो उसका छोरा का है उधर तो लिया बस थापी तो खेला करते।
खेलों पे इतना लगा, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, यही <laughs> थापी से नहीं खेला करते थे पहले।
तो मतलब बहुत बदलाव आया है इसमें।
हाँ, सो ये जो चेंज आया है ना उसके पीछे एक इंपॉर्टेंट एंगल जैसे हम बात कर रहे थे, उसके अंदर ये जो इंसेंटिव्स दिए हैं ना, नौकरी के नाम के, पैसे के नाम के, कैश सम जो मिलता है, और उसके बाद क्योंकि money is a very great incentive,
हम्म। हम्म। और मनी मतलब ऐसा नहीं है ना कि यार काम ही चल रहा है, तो मतलब सुपरस्टार बन रहे हैं ना, करोड़ों में खेल रहे हैं।
superstar level का मनी मनी करोड़ों में। सो अब तो छः करोड़ है सम, आप
छह करोड़ तो एक जीतने का है, स्पॉन्सरशिप कितने की करोड़ों की है, एड्स हैं।
स्पॉन्सरशिप्स मिलती हैं, स्पॉन्सरशिप्स हैं, एड्स हैं, और उससे पहले आपके इतने सारे कॉम्पिटिशन्स हैं जिनके अंदर अवार्ड मनीज बड़ी अच्छी मिलती हैं।
हाँ, हाँ।
और thanks to you know numerous schemes, जैसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी में बड़ी सारी स्कीम्स लेकर आए हैं, और एक जनरल एक ट्रेडिशन बन गया है कि खेलों को प्रोत्साहन मिलना चाहिए।
हम्म।
और वो खेलों को प्रोत्साहन करने के पीछे ना, see when it comes from the top boss, प्रधानमंत्री जी अगर इस तरह की बात बोलते हैं तो उनका उनके पार्टी के जो कार्यकर्ता या जितने मिनिस्टर्स हैं या जितने भी संगठन से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, वो अपने को स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज़, टूर्नामेंट्स हो गए, कॉम्पिटिशन्स हो गए, उनके साथ एंगेज करते हैं, उसके अंदर भी प्राइज मनी है।
हम्म।
तो ओवरऑल एक ट्रेडिशन जो बनाना है या जो माहौल बनाना है वो बन उठता है कि गांव देहात के अंदर भी अगर कोई कंपटीशन रख दिया और उसके अंदर पार्टी से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति,
हम्म। वो तो कंपटीशन तो होते ही थे, लेकिन अब पॉलिटिकल लोग भी आने लग गए उसमें।
हाँ, पैटर्नेज के साथ आने लग गए उसके अंदर, तो वो पॉलिटिकल पैटर्नेज का जो चेंज आया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ। हम्म।
तो इन सारे मल्टीपल से पॉलिटिकल पैटर्नेज हो गया, एक जनरल ट्रेडिशन हो गया, फिर इंसेंटिव्स हो गए सरकार की तरफ से, तो वो वो सारा का सारा in in totality brought down this change that we are seeing in today.
और एक रुतबा है सोसाइटी में, इज्जत है।
अब तो स्पोर्ट्स का बहुत कमाल सा ही हुआ हुआ है यार।
हम्म। हम्म।
ये, ये हुड्डा साहब के टाइम पे हुआ था कि सोनीपत के अंदर बना साई को इतना बूस्ट मिला था, और फिर हाँ, तो उस वजह से ये जो माहौल जो बना उसकी वजह से ये ट्रांसफॉर्मेशन आया और ये बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन है।
हम्म। साई को, हाँ। Neeraj Chopra की स्टोरी थोड़े बताइए कि जो शुरुआत हुई उनकी उसके ऊपर।
तो नी
स्टार्टेड यंग ये चैप्टर का नाम है।
हम्म, सो Neeraj की जो कहानी की शुरुआत होती है वो एक
Chopra brothers, name of the Chopra family WhatsApp group.
हम्म,
क्या नाम है इसको, क्या कैसे प्रोनाउंस करेंगे? खंडरा, खंडरा गांव का नाम,
खंडरा, हम्म, हाँ, तो और दरा खंडरा।
खंडरा।
तो क्या है कि पानीपत के पास, पानीपत का एक सब डिवीजन है मतलौडा, मतलौडा के मतलौडा गांव के पास भी एक गांव है खंडरा।
हम्म।
अब खंडरा में आ, वहाँ पे जो जातीय समीकरण है तो उसके अंदर एक जिस कास्ट से Neeraj बिलोंग करता है, जिसका एक डिबेट और क्वेश्चन भी चल पड़ा था, और कमाल का अपना देश है कि वो देश के लिए मेडल लेकर आया था, रोड़ा इस बात का हो गया था ये रोड है, मराठे हैं
हम्म। हाँ, ये, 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 हाँ नहीं, ये भी हुआ था। और ये चोपड़ा सरनेम जो है वो पंजाबियों का होता है, तो उस समाज में भी काफ़ी सेलिब्रेशन हुआ था कि चलो चोपड़ा जीत के आया है, पंजाबी जीत गया। और ये काफ़ी घूम भी रहा था व्हाट्सएप ग्रुप्स में। तो बाद में पता चला नहीं चोपड़ा तो सरनेम है लेकिन रोड है वो। फिर रो-, रोड का ये हो गया कि ये तो रोड मराठा है, जबकि वो, वो हिस्ट्री कंटेस्टेड है बहुत।
ना। हाँ, सो ये ये कॉन्वर्सेशन ना बड़ी इंटरेस्टिंग है यार। देखो ज़रा, अपने देश के लिए वो लड़का मेडल लेकर आया, लड़के ने वहाँ मेडल जीता है, यहाँ पे कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हो गई उसकी जात क्या है।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो अब क्या करें, मतलब रवीश जी का हमेशा जीवित रहते हैं वो।
kaun jaat ho?
<laughs> तो डिस्कशन ये, क्योंकि जाटों के अंदर भी है चोपड़ा, वो भी लिखते हैं, पंजाबियों में भी लिखते हैं और रोडों में भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो Neeraj रोड है और जो गांव है उसके अंदर रोड बहुमूल्य हैं। एंड Neeraj की जो फैमिली है बड़ी लिमिटेड मीन्स वाली फैमिली है, कोई बहुत ज़्यादा उनके पास ज़मीन नहीं थी। बचपन जो है एक जॉइंट फैमिली सेटअप है और जॉइंट फैमिली के अंदर सबसे बड़ा लड़का है Neeraj. चार भाई, इसके पिताजी ने पढ़ाई वढ़ाई छोड़ दी थी क्योंकि इसके ग्रैंडफादर को कुछ एक इंजरी हो गई थी खेतों में काम करते वक्त, तो वो उनके साथ इन्वॉल्व हो गए।
हम्म।
ज़मीन के मामले में पाँच दो ढाई एकड़ एक जगह, पाँच जगह एकड़ एक जगह, इस तरह की ज़मीन और बड़ा परिवार, मीन्स कुछ है नहीं, और सब अगर डिपेंडेंट रहते फार्मिंग पर तो वो पता ही है कि कुछ होना नहीं, निकलना ढर्रे से ढर्रे से निकलना मुश्किल था।
बहुत सारे लोग हैं ये से। हम्म।
एक बात जो बड़ी इनक्रेडिबल लगी कि and it was a result of these numerous conversations I had with the family कि आज के टाइम पे आपको जॉइंट फैमिली सेटअप बड़े कम दिखते हैं, और वो जॉइंट फैमिली सेटअप जिनके अंदर बड़े अच्छे से फैमिली के अंदर तालमेल बैठा हुआ है कि जो अचीवमेंट्स हैं, जो फेलियर्स हैं, उसको परिवार इकट्ठे करके देखता हो और इकट्ठे ही उन चैलेंजेस को फेस करता हो, वो इनके परिवार में ज़रूर है और वो यकाक संभाल रखी है उन्होंने।
हम्म।
ये पहले इन जनरल Haryana के अंदर ट्रेडिशन सा हुआ करता था, गांव देहात के अंदर जॉइंट फैमिली सेटअप्स ही हुआ करते थे। शहरी, हाँ, शहरीकरण, शहरीकरण जब से हुआ, अर्बनाइजेशन गांव में भी बहुत कम होने लग गए।
अब तो है ही नहीं, खत्म ही हो गया बिल्कुल। नहीं नहीं, गांव में भी नहीं है। हम्म हम्म।
तो इनके परिवार में वो खासियत है और परिवार के जैसे बड़े Neeraj के जो पिताजी हैं उन्होंने डिसाइड किया काम वाम करना। जो दूसरे हैं उनका नाम है भीम, जो तीसरे भाई हैं सुरेंद्र, चौथे हैं सुल्तान। तो भीम ने स्टार्ट किया थोड़ा वेंचर आउट करना कि भाई कॉन्ट्रैक्ट पे ठेके वगैरह कुछ मिल जाए, कुछ काम मिल जाए, प्राइवेट काम मिल जाए। इस बीच में गांव से निकलकर जो सबसे पास शहर कौन सा था, पानीपत।
हम्म।
तो पानीपत में बिजनेस वगैरह या कोई प्राइवेट काम वगैरह देखने के लगे। तीसरे भाई हैं सुरेंद्र। सुरेंद्र की खास बात क्या, सुरेंद्र जी वो हैं स्ट्रैटेजी हैट पहनते हैं परिवार में। वो उनको अलग अलग नाम से किस्से कहानियाँ वही स्वाद सूद में बहुत बोलते हैं, जो Neeraj के फ्रेंड्स हैं या जो फ्रेंड्स का सर्कल था जिसके बीच में Neeraj ने अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट की।
हम्म।
तो सुल्तान <laughs> फिर सुरेंद्र चाचा के बारे में कभी कोई हिटलर बोल दे क्योंकि स्ट्रिक्ट हैं, और सुरेंद्र बट सी सुरेंद्र के बारे में ये खास बात है कि सुरेंद्र जी ना उनको नई चीज़ों के बारे में जानना और ये बड़े पैशनेटली परस्यू कर रहे थे कि कैसे ये जो ढर्रा है, ये जो फैमिली स्टेटस है, उससे बाहर निकला जाए।
हम्म। हम्म।
उस सर्च में वो बड़े लोगों से मिलते थे और बहुत लोगों से बातें करते थे और लीडरशिप लेसन्स और अलग-अलग वर्कशॉप्स, ये तरह की चीज़ें करने लगे। और बड़ी नेचुरल सी चीज़ें हैं, मतलब आदमी जो अपने करंट सर्कमस्टांसेस से बाहर निकल के इम्प्रूव करना चाहता है तो वो बहुत जगह हाथ पाँव मारता है।
हाँ, हम्म।
तो सुरेंद्र जी ये कर रहे थे और उस टाइम पे ना ये क्लिक किया कि भाई लड़के को ना फिट तो करना है, ठीक। उस वक्त थोड़ा गदरा हो लिया था, दादी ने जमा लाड प्यार में <laughs> दूध दही मक्खन मलाई, चूरमा, पूरा एकदम तोड़ पाट रखा था।
चूरमा। हम्म।
फिर गदरा हो गया, बट जब 10-11 साल की उम्र के अंदर लड़के का वेट बढ़ गया, कुछ से कहानियाँ, जैसे एक बात चली थी कि उसको सरपंच बोलने लग गए, आ, स्वाद स्वाद में बालक, तो पर वो जो छेड़ थी वो छेड़ बॉदर तो करती है, मतलब कोई भी फैमिली ये चाहेगी कि भाई उनका बच्चा मतलब फिजिकली फिट हो, एक्टिव हो, तो उसको physical fitness training, PT, gym वगैरह इसमें जाना पुश कर दिया कि भाई करो।
अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
एज अ कॉन्सिक्वेंस वो जिम वगैरह में स्टार्ट किया जाना।
हम्म।
अब उस, इस टाइम पर भाई जब ये फिजिकली फिट होने लग गया, सुरेंद्र चाचा ने डिसाइड किया कि भाई फिजिकली फिट तो हो गया, बट उस टाइम पर ये आज समझ लो आज ये तेईस साल उम्र है, तेईस चौबीस साल, अब आज से तेरह चौदह साल पहले मतलब दो हज़ार छः सात
हम्म। नहीं आठ आठ हाँ।
आठ है ना, तो इस टाइम पर स्पोर्ट्स का Haryana के अंदर, जैसे हमने अभी पिछले कॉन, इस कॉन्वर्सेशन के पिछले पार्ट के अंदर डिस्कस किया था, एक नया न्यू वेव आ चुका था और लोग हर जगह सोच रहे थे पुश करने के लिए कि अपने बच्चों को स्पोर्ट्स में डालें,
हम्म। हम्म। दो हजार दो हजार आठ में तो माहौल बन ही गया था।
बन गया था।
हम्म।
तो उस टाइम पर जो सुरेंद्र चाचा हो गए, भीम हो गए, इन दोनों के बीच में और सारे परिवार के साथ कंसेंसस से ये फैसला हुआ कि भाई पुश करते हैं किसी स्पोर्ट्स में।
हम्म।
और उस वक्त स्पोर्ट्स पर डिस्कशन चल रहा है कि कौन सा स्पोर्ट चूज किया जाए, स्पोर्ट कौन सा हो सकता है।
हम्म।
पहला आइडिया वही आया, खेल कबड्डी कुश्ती, ठीक, तो कबड्डी ट्राई करो, कुश्ती ट्राई करो, खो खो ट्राई करो, इस तरह आने लगे।
हम्म। हम्म।
बट, अ, सुरेंद्र ने ये नोटिस किया कि ये जो कबड्डी होगी, कुश्ती होगी ना, इस तरह के खेलों में नहीं कंपटीशन नहीं।
कंपटीशन है।
दूसरी बात ये है कि कंपटीशन तो वो तो कंपटीशन में जब कूदोगे, जब गेम चूज कर लोगे ना, उसके बाद देखोगे।
हम्म।
बट उस टाइम हुआ क्या था कि इनको ये लगा कि यार लड़का अभी तो, क्योंकि उस टाइम पे तो सिर्फ फिटनेस के लिए डाला था स्पोर्ट के अंदर, या फिटनेस के लिए डाला था गेम वगैरह कर।
हम्म। हम्म।
उस टाइम पर इनको ये लगा कि यार लड़का अगर अभी ये गेम खेलने लग गया, कहीं गोडे गाटे में चोट चाट ना लग जाए और फिर बाद में इन फ्यूचर, um, सफ़र करे, तो उन्होंने ये कॉन्वर्सेशन ओपन कर दी थी कि कबड्डी कुश्ती के अलावा भी आप ऑल्टरनेटिव्स देखो।
हम्म। हम्म।
और उस टाइम पर Neeraj की जो जर्नी थी, इस टाइम पर Neeraj तेरह चौदह साल की उम्र, चौदह भी नहीं तेरह साल की उम्र, तेरह से भी कम, तो मतलौडा जिम गया। मतलौडा जिम से वो निकाल के पानीपत में शिवाजी स्टेडियम है।
हम्म।
तो Shivaji stadium, and in fact Shivaji stadium की कहानी इसलिए इंपॉर्टेंट हो गई यार, और मैं, मेरी क्यों मोटिवेशन हो गई ये किताब लिखना, क्योंकि मैं भी बचपन में शिवाजी स्टेडियम में खेला हूँ। और शिवाजी स्टेडियम के अंदर कंस्ट्रक्शन का काम और उसको इनिशियल फिलिप देने का काम ना दादाजी ने किया था पानीपत के अंदर।
अच्छा।
क्योंकि मेरे को याद है बचपन के अंदर ना, वहाँ पे राइट हैंड साइड पे योगा हॉल था, वहाँ पे एक वो प्लाक लगा हुआ था जहाँ पे दादाजी का नाम, तो बचपन में मोटिवेशन थी।
कि भाई ऐसा एक का
भाई मेरे को पता है दादाजी कौन है और लोगों को भी बता दो।
अच्छा तो मेरे दादाजी का नाम चौधरी विजय कुमार है और विजय कुमार जी एक बड़े ऑनेस्ट और ईमानदार आईएएस ऑफिसर रहे हैं Haryana में और पानीपत के डेप्यूटी कमिश्नर थे और फर्स्ट डेप्यूटी कमिश्नर थे पानीपत के।
हम्म।
और जब पानीपत ज़िला बना था उस टाइम पे जो इनिशियल स्टेप्स थे, इनिशियल चीज़ें की गई थी टू डेवलप द डिस्ट्रिक्ट, वो दादाजी ने ली थी। तो
और दादाजी के पिताजी।
सारा बताऊँ तो
<laughs> थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट देने के लिए।
तो दादाजी का, दादाजी के चार भाई हैं। उनके पिताजी हैं चौधरी शीशराम जी, जो चौधरी शीशराम जी बागपुर से हैं।
हम्म।
वो अपने समय के बहुत बड़े सामाजिक चेतना के अंदर सामाजिक चेतना बढ़ाने वाले या सामाजिक जो कुरीतियाँ हैं उनसे लड़ने वाले लोगों में जाने जाते थे। अ, मुझे ये पता है कि नाइनटीन ट्वेंटीज़ में जब देश के अंदर माहौल बड़ा कास्ट को लेकर हरिजनों को अच्छे से ट्रीट, हरिजन को अच्छे से ट्रीट नहीं किया जाता था, तो वो गांधी जी से भी प्रेरणा लेकर नाइनटीन ट्वेंटीज़ में उन्होंने बागपुर गांव में एक कुआं खुलवाया था, जो
नाम तो बताओ, शुरू नाम तो बताओ।
चौधरी शीशराम जी बताया तो तो चौधरी शीशराम जी ने कुआं खुलवाया था सभी, सभी समाज के लिए।
हाँ।
तो हरिजन भी वहाँ से लेकर उस टाइम, उससे पहले जो सिचुएशन थी वो बहुत बुरी थी कि हरिजन को कुएं से पानी नहीं लेने दिया जाता था, दूर से ही किसी ने निकाला तो दूर से ही ऐसे फेंक दिया पानी, तो जितना मटके में आया उतना लिया, ले लिया करते थे।
हम्म। हम्म।
तो बहुत ही बुरी सिचुएशन थी और उसके अंदर इम्पैक्ट डालने के लिए और प्रेरणा लेते हुए गांधी जी से
आर्य समाजी थे क्या?
ठाडे आर्य समाजी थे।
हाँ समझ गया था मैं।
<laughs> ठाडे आर्य समाजी थे।
<laughs> हाँ।
और आर्य समाज का जो रोल था उस टाइम पे, उस वो जो समय बहुत बड़ा था, मतलब पिछले बहुत, हाँ, तो लगभग सौ साल तो आर्य समाज ने ही अपने रीजन के अंदर एक डायरेक्शन दिया है लोगों को, एक पर्पस दिया है, सादा जीवन।
बहुत बड़ा था, हाँ बहुत इम्पैक्ट था Haryana में और अपने अपने एरिया में तो बहुत, खासकर बेरी वाला जो। हम्म। हम्म। बहुत बड़ा गुरुकुल था ना झज्जर में, उसका भी एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस था। और जब तक अ, भगवान दास जी अ, श- अ, यहाँ पे रहे, 2003 में उनकी अ, मृत्यु हुई थी, तो तब तक तो गुरुकुल झज्जर, उसके बाद फिर जो करौंथा कांड हुआ था उसमें उसको भी अ, रामपाल को भगाने का जो काम किया था रोहतक से, वो भी आर्य समाज ने ही लीड किया था।
हम्म, बहुत बड़ा रोल था वो आर्य समाज से। इनफैक्ट Haryana बनाने में जो हम पिछली कॉन्वर्सेशन में भी डिस्कस करना चाह रहे थे कि Haryana बनाने का जो एक बहुत बड़ा रोल रहता है वो उसके अंदर आर्य समाज ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया।
हम्म।
हिंदी आंदोलन जो था, Haryana बनाने का, स्टेटहुड का जो आंदोलन था, उसके अंदर आर्य समाजियों ने बहुत वो किया। आर्य समाज ही था जिसने अल्कोहल प्रोहिबिशन की तरफ और स्टेट को ठीक डायरेक्शन, उस रीजन को अच्छे डायरेक्शन देने की तरफ काम किया था। चाहे विमेन एजुकेशन की बात हो, विडो री मैरिज की बात हो, और या फिर समाज के अंदर किसी भी कोई भी आती हुई कुरीति थी उसको चैलेंज करना था, वो काम आर्य समाज ने किया था। और जिसके लिए मतलब विदाउट अ डाउट कोई मना नहीं करता कि आर्य समाज का कोई social reform as a social reform movement जो उसका इम्पैक्ट है वो कम रहा था। तो परदादा जी ने वो कुएँ का खुलवाया और उसके कॉन्सिक्वेंस में सामाजिक बहिष्कार भी फेस किया था।
हम्म।
उसी की कहानियों में प्रोफेसर शेर सिंह जी का भी नाम आता है जो सबसे बड़े दादाजी थे।
हम्म।
प्रोफेसर शेर सिंह जी कमाल के बाद अट्ठाईस साल की उम्र में वो असेंबली पहुँच चुके थे। तो देख मैं देख के कर रहा हूँ। ठीक है।
<laughs>
तो ये था। फिर प्रोफेसर शेर सिंह पार्लियामेंट में भी गए, मिनिस्टर भी रहे। इनफैक्ट Haryana से जो पहले, जो Haryana बनने के बाद जो पहले मिनिस्टर रहे थे सेंटर के अंदर, उनमें उनका नाम आता है। और प्रोफेसर शेर सिंह जी का योगदान Haryana फाउंडर ही थे, Haryana बनाने में उन्हीं का रोल था।
उसके तो फिर हाँ उसके ऊपर तो अलग ही हाँ, पूरी हिस्ट्री पे करेंगे पॉडकास्ट।
एक लंबा पूरा एक लॉन्ग हिस्ट्री पॉडकास्ट होगा।
हम्म।
तीसरे थे ओम प्रकाश भेरी जी जो विधायक रहे हुए हैं, और चौथे हैं राजेंद्र जी।
हम्म।
तो सभी मतलब अपना अपना भागीदारी कर रहे थे। तो दादाजी, हाँ, तो वहाँ पर रिसर्च करते वक्त तो मैं भी, मेरे लिए वो मोटिवेशन थी।
तो शिवाजी स्टेडियम में पहुँच गए आप, देखा। हम्म।
और Neeraj जो था वो शिवाजी स्टेडियम पहुँचा as a result of Surendra चाचा meeting a few people around the gym.
अच्छा। Okay.
उनको वो चाह रहे थे कि भाई लड़का जिम करे, लड़का एक्सरसाइज करे कि शायद कल को अच्छा स्पोर्ट्समैन बन सकता है या कुछ भी।
हम्म।
तो उस चक्कर में वो किसी एक डिस्कशन या एक लीडरशिप प्रोग्राम के अंदर एक और लड़के से मिले, जिस लड़के ने अच्छे से क्वेश्चन पूछ लिया स्पीकर से।
हम्म। अच्छा।
उस लड़के का नाम था, क्या नाम है, जितेंद्र जागलान, जीतू जी।
हम्म।
तो मैं तो जीतू जीतू बोला करूँ, और सारे वहाँ पे जितना भी वो शिवाजी इकोसिस्टम जो बन रहा है ना, सारे जीतू बोला करूँ उसने।
हम्म।
तो जीतू ने ये देखा कि भाई आ, मतलब जीतू और सुरेंद्र के बीच में कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हो गई। सुरेंद्र को लगा कि भाई ठीक है, जीतू बंदा ठीक है और इसको पता है, मतलब he knows what he is talking about. As a consequence अगले दिन से Neeraj जी भी आते, तो Neeraj का भी वेट लॉस ट्रेनिंग, Neeraj की जिम ट्रेनिंग सब कुछ स्टार्ट हो गई।
छोरे को छोड़ दिया उड़े। हाँ।
जिम तो कम ही गया था, weight loss training essentially start हुई थी।
हम्म।
And in the span of six months Neeraj ने शरीर फिट कर लिया। मेरे को तो वो याद है कि जीतू ने वीडियोस दिखाए थे उस टाइम पे, वो याद है ना दस साल पहले कैसे तो फ़ोन हुआ करते थे, क्या क्वालिटी हुआ करती, बट uh, कुछ हक, किसी को पता थोड़ी था कि Neeraj इतना बड़ा स्टार बन जाएगा।
अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
पर कुछ हक वीडियोस उनके पास वैसे ही कहीं ना कहीं किसी पेन ड्राइव में, किसी फ़ोन के अंदर बच रही हो तो उन्होंने दिखाई थी।
तो यंग Neeraj चोपड़ा, उसकी फ़ोटो भी डाल रखी है बुक में उस टाइम की, कि कि Neeraj कैसे अपना शरीर इतनी जम के, जैसे वो लड़का होता है ना एक्सरसाइज कर रहे हैं पूरा एकदम शरीर मज़ा आ रहा है उसे भी करने में।
हम्म, अच्छा।
पर Neeraj के बारे में ना जीतू ने भी ये बात बोली, और उसके बाद जितने भी व्यक्ति हैं जिनसे मैंने कांटेक्ट किया Neeraj के, कि कभी मेहनत करने से कतराया नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
And which is a very good lesson in contemporary times to tell every other Haryanvi also कि आप मेहनत करते रहो, कुछ ना कुछ हो जाएगा। ठीक है अरियंत, हौसला ना आ रही है तू, ठीक है।
हम्म। <laughs>
तो इस तरह के वो वहाँ पे स्टार्ट हो गया शिवाजी स्टेडियम में उसकी ट्रेनिंग।
हम्म।
शिवाजी स्टेडियम में जब वो फिट हो गया तब ये बात बनी कि भाई अब कौन सा गेम लिया जाए।
हम्म।
उस कॉन्वर्सेशन के अंदर जीतू खुद भी पहले जैवलिन थ्रोवर था, तो जीतू का जो ग्रुप था शिवाजी स्टेडियम में वो भी जैवलिन थ्रोवर्स का था।
हम्म। अच्छा।
तो धीरे धीरे, पर वैसे in the span of three four months हर एक गेम उसे खिलवाया गया।
हम्म।
कुछ थोड़ा सा ये भी थ्रो कर ले, कोई एथलेटिक्स का गेम कर ले, हाँ, तो ये सारा का सारा वैसे ही जैसे होता है ना कि मतलब सा-, क्योंकि देखो ये ना <laughs> क्योंकि ये जब आप अचीव कर लेते हो ना तब तो ऐसा होता है कि जैसे पता नहीं एवरीथिंग वाज प्लान्ड।
बाज के देख ले। जोन सा बढ़िया लगे वो देख ले भाई। हाँ। हाँ।
पर जो ये स्टोरीज होती है ना, और यही मेरे को अल्टीमेट जो जॉय आया था ना ये काम करते हुए कि यार होती तो बड़ी इनोसेंस वाली चीज़ें होती हैं कि आप बस काम कर रहे हो, करे जा रहे हो, विश्वास है भगवान पे करे जा रहे हो, सही हो जाएगा कुछ ना कुछ।
हम्म।
बट आप कॉन्टिन्यूसली अपने आप को मॉनिटर भी करते रहो कि आपका डायरेक्शन ठीक है तो सही कर रहा है, लगा रहा है, ठीक है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
<laughs> फिर अलग-अलग स्पोर्ट्स खेले एंड उसके अंदर ना एक बार खेल खेल में जो ये जैवलिन सर्कल था, इन्होंने उसके हाथ में जैवलिन थमाई और देखा कि भाई फेंक के दिखा, ठीक।
हम्म। हम्म।
तो कि जिस तरह से उसने जो इसको वो पैकिंग बोलते हैं कि यहाँ पे जैवलिन रखी और यहाँ पे उसे पैक कर लिया अच्छे से और फिर देखा कि उसकी कलाई कितनी कैसा थ्रो कर पा रहा है।
हम्म। हम्म।
वो पैकिंग Neeraj बढ़िया से कर पाया, जिस वजह से उस ग्रुप के अंदर जैसे एक सन्नी था, अ, सन्नी ने आजकल अपनी, अ, ब्रांड हट नाम से एक स्टोर खोला हुआ है, दो तीन शॉप्स हैं, स्पोर्ट्स गुड्स का काम भी करता है।
हम्म। हम्म।
तो सन्नी भी था, अब सन्नी भी अपने टाइम पे बढ़िया प्लेयर था, तो सारे जोर ला रहे थे, कोई कोच नहीं था इन पे, किसी के पास कोई कोच नहीं था, सिर्फ आपस से ट्रेन कर करके सीखा करते थे।
हम्म। हम्म।
तो सनी ने भी बोला कि भाई देख लेना, और इस तरह से सुरेंद्र चाचा भीम जो अलग-अलग लोगों से पूछ रहा था, भीम भी पानीपत के अंदर, अ, अपना प्राइवेट काम कर रहे थे, भीम ने भी अलग-अलग लोगों से डिस्कशन की कि क्या गेम हो सकता है।
हम्म।
फिर ये ग्रुप ऐसा हो गया जिसके अंदर पता कि भाई जैवलिन अच्छा खेल सकता है। तो नेचुरली सारी चीज़ें कन्वर्ज होते होते ये हो गया कि भाई Neeraj जैवलिन करके देख जरा कैसा लगता है।
हम्म।
तो वो एक कबड्डी कुश्ती वाला तो एंगल बता दिया कि भाई शायद कहीं शरीर के अंदर चोट चाट ना लग जाए ज़्यादा।
हम्म। हम्म।
फिर ये एंगल भी हो गया कि भाई कौन से स्पोर्ट्स में अच्छा कर रहा है। फिर ये है कि भाई जिसके अंदर ग्रुप कौन सा है।
हम्म।
फिर उन्होंने करवा के देखा, उन्हें पता चला कि अच्छा कर रहा है। एंड उसने जैसे जैवलिन पिक किया है, अंदर five six months ही वन डिस्ट्रिक्ट के अंदर मेडल जीत गया।
हम्म।
तो भाई अगर आप चार पाँच महीने पहले गेम चूज़ करो और उसके अंदर आपको डिस्ट्रिक्ट के अंदर मेडल आ जाए तो वो गुड मोटिवेशन है।
हम्म।
एट फोर्टीन if thirteen उसको मेडल मिल गया डिस्ट्रिक्ट के अंदर।
हम्म।
उस टाइम पर बड़े सारे जो ये जो जैवलिन का ग्रुप था उसके अंदर हो गए, सन्नी हो गया, जीतू जो फिजिकल वगैरह कराया करता, फिर एक है जिसका बड़ा अच्छा योगदान है जो उसकी फैमिली भी कंसिस्टेंटली बोलती है, मतलब मोनू नाम है, जयवीर, जयवीर चौधरी कैमरा पे या फिर इन कॉन्वर्सेशन या कभी इंटरव्यूज वगैरह में आता नहीं क्योंकि, अ, मतलब उसके निजी कारण हो सकते हैं, बट ये है कि जब भी आप परिवार से बात करोगे या जब भी आप Neeraj से बात करोगे वो मोनू का बड़ा थैंकफुल भी होता है, फैमिली भी बहुत थैंकफुल है मोनू की।
हम्म। अच्छा।
और कंसिस्टेंटली ये बोलते हैं कि भाई कोई लड़का जो उसके साथ ढाल बन के खड़ा रहा ना वो मोनू था।
हम्म।
उनके हिसाब से कि Monu year on year, Monu उसका सीनियर था शिवाजी स्टेडियम में स्पोर्टिंग इकोसिस्टम में इनिशियल प्रैक्टिस करवाने में। मोनू का गांव इसके गांव के पास है, खंडरा के पास, शायद बेंजल है गांव उसका।
हम्म।
तो मोनू भी जाया करता था पानीपत में प्रैक्टिस करने के लिए, तो एक ब्रदरली रिलेशनशिप डेवलप हो गया। वैसे तो चारों पांचों के अंदर ब्रदरली रिलेशनशिप डेवलप हो गया, सबके लिए Neeraj जैसा छोटा भाई हो गया। और Neeraj अच्छा भी करने लगा तो सबको भी अच्छा लगा कि अरे भाई नया लड़का है, बढ़िया कर रहा है, छोटा भाई।
हम्म।
<clears throat> और एक वो healthy bond of friendship develop हो गया। और उस बीच मोनू, सन्नी और ये बड़े सारे जितने भी लड़के थे सबने धीरे धीरे एक ढाल बन के ना कि अच्छा इसको और पुश करें, इस-, ये यहाँ पे भी अच्छे करते। जैसे एक साहब है परमिंदर, अ, परमिंदर और मोनू भी साथ खेला करते हैं, तो सबने एक दूसरे को अच्छा मोटिवेट किया।
हम्म।
Neeraj को इस टाइम पर ये मोटिवेशन और ये इनिशियल जो फ्रेंड्स थे इसके, वो कोचेस बन के आए इसकी लाइफ में। तो मोनू ने बहुत चीज़ें सिखाई, सन्नी ने चीज़ें सिखाई, साहब ने चीज़ें सिखाई। साहब का नाम है परविंदर, तो उसका भी if you check records he has done very well in national, uh, javelin throwing competitions and, uh, state level पर भी, मतलब नाम थे इन लड़कों के, uh, ऐसा नहीं है कि they were bad players, they were doing very well.
हम्म। Hmm.
Monu का ये है कि मोनू ने बहुत सारे मेडल नेशनल स्केल पे लेकर नहीं आ पाया, बट मोनू ने अपनी तरह से मेहनत पूरी करी।
हम्म।
तो ये सभी लड़के सब एक ग्रुप बन गया एंड आज भी दोस्त हैं। मतलब ये कभी मेरे को सन्नी ने वो स्क्रीनशॉट दिखाए थे कि जब इसने ओलंपिक में जीता या ओलंपिक से पहले कोई मेडल मुडल जीता या ओलंप-, जब ये ट्रेनिंग के लिए बाहर गया हुआ था तो Neeraj के साथ, Neeraj के साथ डिस्कशन है, बाल बूल कटवा ले, इस तरह के डिस्कशन वगैरह चलती रहा करती थी इनकी। <laughs> सो फोन तो हमेशा <laughs> साथ ही रहे सबके।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह का एक माहौल सा डेवलप हो गया जिसने Neeraj को ग्रो करने की अपॉर्चुनिटी दी।
हम्म।
Neeraj को वो लोग मिल गए जो लोग इसके लिए अच्छा चाह रहे थे।
वर्चुअस सर्कल ऑफ फ्रेंड्स हो गया।
हाँ, वर्चुअल सर्कल ऑफ फ्रेंड्स जो इसको पुश करना चाह रहे थे और इसके लिए सबको दिख रहा था कि अच्छा कर रहा है।
हम्म। हम्म।
इनफैक्ट शिवाजी स्टेडियम के अंदर ही बहुत लोगों ने बोलना स्टार्ट कर दिया कि तू अगर कंसिस्टेंटली करता रहेगा ना और सब ठीक रहा तो ओलंपिक मेडल लेकर आएगा। तो ये सेंसिबिलिटीज और ये सेंस उसे शिवाजी स्टेडियम के अंदर मिलना स्टार्ट हो गई थी। और उस टाइम पर ही ये लोग ना ग्रुप के अंदर वीडियोस वगैरह आ चुके थे, फोन्स आ चुके थे सबके हाथ में। तो यूट्यूब पे Jan Zelezny, if I am pronouncing his name right, एक चेक जैवलिन थ्रोअर हैं, उनके वीडियोस देखा करते। सो वहाँ से सीख सीख के किसी और का वीडियो के अंदर देख करके कौन कैसा कर रहा है, किसका थ्रो कैसा है, किसी का हॉल्ट कैसा है, किसी की थ्रोइंग आर्म कैसे चल रही है, कैसा कर्व बन रहा है बॉडी के अंदर।
हम्म।
I won't go into deep, deep into telling you how मतलब different positions in javelin. However वो सारी सारी चीज़ें वो फ़ोन के थ्रू देखना सीखना स्टार्ट कर दिया था इस ग्रुप ने। एज अ कॉन्सिक्वेंस Neeraj ने भी किया। तो Neeraj के लिए भी यूट्यूब एक कोच की तरह बन गया था लाइफ में, अ, जहाँ से उसने औरों के वीडियोस देखे और कैमरा रिकॉर्डिंग वो अपने वीडियोस की भी करा करता था, ताकि देखने के लिए कि कहाँ पर उसकी स्टेपिंग गलत हो रही है, कहाँ पे उसकी ब्लॉकिंग लेग गलत हो सकती है, कहाँ पे वो स्लिप कर रहा है, कहाँ पे उसकी आर्म मूवमेंट के अंदर क्वेश्चन हो रहा है, कहाँ पे उसका शोल्डर पे ज़्यादा चैलेंज हो रहा है। तो वो सारी चीज़ हो रही थी।
हम्म।
अ, पानीपत में ही did well, but उसके बाद
तो लेकिन ये इसके बाद तो मतलब जो मेन जो कोचेस का रोल क्या है, कौन से ऐसे कोचेस थे या कहाँ पे कौन से एकेडमी में जाके एक एक लेवल के बाद उसका वो हो गया पानीपत में भाई इससे ऊपर नहीं जा सकते हो आप, ठीक है, तो वो कौन से कोचेस थे मेन कोच, क्योंकि बहुत लोगों का नाम आता है।
हम्म, हाँ, बहुत लोगों का नाम है, मतलब क्योंकि
हाँ, कि ये भी कोच था, वो भी कोच था, इसने भी सिखाया, उसने भी सिखाया, तो मेन किससे इसको फायदा, क्योंकि आपने आपने बैठा है कितने सा- कितने घंटे बैठे हो Neeraj के साथ?
यार मैं काफ़ी घंटे बैठ लिया, उसके मल्टीपल सेटिंग्स हुई थी हमारी, पर ये है कि 10-12 घंटे तो एकदम लॉन्ग कॉन्वर्सेशन। एक बार तो शाम को रात को मैं अपना 9 बजे के पास पहुंचा था उसके घर में, और तब से लेकर, अ, दो ढाई बजे मैं अपने घर वापस आया था सुबह के। तो उसके बीच में कॉन्वर्सेशन ही चल रही है, खाना पीना चल रहा है और स्पोर्ट्स की बातें चल रही थी।
तो हम्म। हम्म।
तो पानीपत में तो ये सेट ऑफ फ्रेंड्स हुए।
हम्म।
पानीपत से साहब का सिलेक्शन हो गया, पंचकुला में स्पोर्ट्स नर्सरी है।
अच्छा।
Panchkula is bordering Chandigarh, uh, Chandigarh which is capital of Haryana and the union territory also.
Panchkula is capital of Haryana.
Chandigarh is capital of Haryana, You don't say, हम चंडीगढ़ नहीं जान देंगे।
Panchkula. हाँ। जान ना दे, सारे तो आ लिए पं, पंचकुला में सारे ऑफिस बन गए, पंचकुला में सारे रह हुए पंचकुला में, चंडीगढ़ में जगह कौन देवे Haryana वाला ने।
<laughs> कैपिटल कॉम्प्लेक्स, कैपिटल, कैपिटल कॉम्प्लेक्स और कोर्ट वहां पे है। तो ये तो नई डिबेट स्टार्ट करेगा इसके अंदर पंजाब Haryana, ठीक है, ठीक।
ना ना ना, चल चल उस पे रह, उस पे रह।
तो पंचकुला के अंदर <laughs> बहुत बढ़िया, दोबारा से बोलो फर्दर अच्छी क्लैरिटी के लिए सुना जाए
झज्जर बनेगी कैपिटल तो। झज्जर बनेगी कैपिटल Haryana की।
वंस मोर।
चल चल ठीक।
<laughs> ठीक, तो भाई पंचकुला के अंदर स्पोर्ट्स नर्सरी थी जो ताऊ देवीलाल स्टेडियम में हुआ करती, वहां पे साहब का परविंदर का सिलेक्शन हो गया।
हम्म। हम्म।
इस बीच में ये कॉन्वर्सेशन सी हुई कि यार Neeraj तो बढ़िया कर रहा है, बट पानीपत के अंदर अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है, तो पंचकुला चला जा। तो दोस्त दास के कहने कुने पे परिवार से डिस्कशन होके वो पंचकुला चला गया। डिफरेंस बहुत है यार।
हम्म।
आप पानीपत में प्रैक्टिस कर रहे हो, आप वुडन जैवलिन होती है या फिर एल्यूमिनियम वगैरह की जैवलिन होगी।
इसमें क्या फ़र्क होता है वैसे?
जैसे जो कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट होता है उसके अंदर फाइबर की, कार्बन की जैवलिन होती है, और ये जो बाकी होती हैं वो लकड़ी की भी जैवलिन होती है जो मेरठ से लेकर आते हैं, कोई अलग मेटल की भी होगी जैवलिन, बट वेट होना चाहिए 600 से 800 ग्राम का वेट का वो रहता है।
अच्छा। कोई भी मेटल की, कोई भी मटेरियल की हो।
एल्यूमिनियम सस्ता हाँ सस्ता मटेरियल ही होगा ना, कहाँ से तू सोच सके।
हाँ। तो फिर वो वो महंगी आती हैं क्या जो अ, इन-
हाँ, फाइबर वाली जैवलिन महंगी होती है और उसके रेट लाखों में भी चले जाते हैं, बट ये है कि वही जैवलिन इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स में यूज़ हो रही है।
अच्छा। अच्छा।
So if you are not practicing with javelins और implements which are used in international competitions, how will you prepare yourself for international competitions?
hmm. सही बात है।
तो ये फैसिलिटीज़ पंचकुला के अंदर थी। वो पंचकुला पहुंचा, पंचकुला पहुंचा साहब के कहने पे और परविंदर, तो उसके कहने पे परविंदर का निकनेम है साहब, तो ये बोलना स्टार्ट किया, देखिए जरा ठंड ठंड साहब।
परविंदर। हम्म। हम्म।
तो साहब, साहब इस वक्त मेरे बैंगलोर है, हैदराबाद, बैंगलोर ही है मेरे ख्याल से, और उसके <laughs>
ਮੁੱਛਾਂ ਵਾਲੇ ਟੈਗ हैं, ਮੁੱਛਾਂ ਵਾਲੇ ਟੈਗ हैं, ਖਾਸੇ ਵਾਲੇ ਚਾਰ।
तो, तो साहब ने, साहब अभी रेलवेज में है, उसका भी स्पोर्ट के अंदर अच्छा करने की वजह से जॉब लगी थी।
हाँ। हम्म।
तो साहब वहाँ पहुँचा, साहब ने पीछे पीछे बोला कि Neeraj आजा। Neeraj ने वहाँ पे आके प्रैक्टिस स्टार्ट कर दी। इंपॉर्टेंट ये है कि Neeraj को उस टाइम पे एडमिशन नहीं मिला था कुछ टाइम के लिए, क्योंकि Neeraj एलिजिबल नहीं हो रहा था।
हम्म।
बट Neeraj के दोस्तों ने सबने बात Vaad की और कि भाई इसको रहने दो कुछ टाइम के अंदर कंपटीशन आप ट्रायल वगैरह ले लेना।
हम्म।
कुछ टाइम बाद इसका ट्रायल हुआ और इसको, इसने पंचकुला को अपना घर बना लिया। इस टाइम पे इसका स्पोर्ट जो गेम था ना वो कंसिस्टेंटली इंप्रूव करता गया। पंचकुला में इसको फैसिलिटीज़ मिली, पंचकुला के अंदर आपको, पर ऐसा नहीं था कि बहुत फैसिलिटीज़ मिली, खाना वगैरह खुद ही बनाया करते थे।
वहाँ पे कोच वगैरह?
कोच वहाँ पे कोई डेडिकेटेड जैवलिन के कोच नहीं थे, बट वहाँ पर जो नसीम कोच है जिनका बार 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 कंसिस्टेंटली नाम आता है, नसीम कोच उस नर्सरी को देखा करते थे, उसका ख्याल रखा करते थे।
हम्म।
और वो वैसे खुद तो एक रनिंग इवेंट के अंदर थे, बट मोटिवेशन पूरा दिया करते थे, वो कभी रोकते नहीं थे या किसी को खामखा की भड़क नहीं दिया करते।
हम्म। और मटेरियल वगैरह का अच्छा अच्छा जैवलिन मिल जाता था वहाँ?
वहाँ पर जैवलिन अच्छा मिल रहा था, वहाँ पे आपको रहने की फैसिलिटी मिल गई, आपको खाना वगैरह ये खुद ही बनाया करते थे, पर उसी वजह से इतना अच्छा न्यूट्रिशन भी नहीं मिलता था।
अच्छा। हम्म।
तो वो वाली चीज़ जो कवर हुई वो उनके पटियाला में हुई, जब ये पंचकुला से क्वालिफाई करके नेशनल कैंप एनआईएस पटियाला में गया।
अच्छा।
तो एनआईएस पटियाला एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे इंडिया के जितने भी स्पोर्टिंग गेम्स हैं, कितने भी इवेंट्स हैं, उन सब के लिए अच्छी ट्रेनिंग फैसिलिटी वहाँ पे हुई है। उसको नेशनल कैंप ही बोलते हैं, national institute of sports Patiala, जो कैंप एग्जाम से करवाता है अगर किसी को कोच बनना हो।
हम्म।
सो, वहाँ पे जब इसका सिलेक्शन हुआ था तब तक ये पंचकुला था।
Uh, साहब बीच में शायद मेरे ख्याल से सोनीपत में इसका सिलेक्शन हो गया था साई कैंपस में, तो ये वहाँ पर था कुछ तक टाइम, बट Neeraj Panchkula रहा और नसीम कोच ने उसकी बहुत मदद की।
हम्म।
तो नसीम कोच का जो रोल है लाइफ के अंदर वो ये है कि नसीम कोच ने खामखा तंग नहीं किया और मोटिवेट किया कि भाई तुम जो गेम खेल रहे हो उसे अच्छे से खेलो, आपको जो चीज़ चाहिए वो फैसिलिटी दी जाएगी।
हम्म।
और उसके अलावा नसीम कोच ना, अ, बॉडी फिटनेस के, रनिंग के, इस तरह की एक्सरसाइजेज ज़रूर बताया करते थे।
हम्म।
तो इसे दौड़ाया भी बहुत करते थे, जो नेचुरली और भी प्लेयर्स को भी दौड़ाया करते रहे, क्योंकि इसका कोर स्पोर्ट रनिंग नहीं था, कोर स्पोर्ट तो इसका जैवलिन था।
हम्म। हम्म।
बट जैवलिन के अंदर भी यू हैव टू, होता क्या जैवलिन के अंदर, हाँ, सो वो रन के अंदर क्या होता है, इन दैट स्पैन आपको मैक्सिमम पेस गेन करना है, और इस मैक्सिमम पेस गेन करने के बाद आपको अपनी लेफ्ट लेग से, if your right arm is your throwing arm, आप अपनी लेफ्ट लेग से ब्लॉक करना है।
रन एंड सडनली स्टॉप. हम्म।
तो ऑल ऑफ अ सडन आपको पूरी स्पीड में दौड़ कर आना है और ऑल ऑफ अ सडन आपको स्पीड रोक देनी है अपनी। सो वो जो स्टॉपिंग, हाँ, तो इसमें कहते हैं कि भाई सिक्सटी परसेंट ऑफ लेग का रोल है, फोर्टी परसेंट अपर बॉडीज का रोल, अपर बॉडी का रोल है।
हम्म। बहुत अननेचुरल सा गेम है। हम्म।
और ये वो गेम है जिसके अंदर आपको स्टैमिना भी चाहिए, वो गेम है जिसके अंदर आपको स्प्रिंटर जैसा, अ, पेस भी चाहिए, और आपको एक थ्रो टेक्निक भी चाहिए, आपको थ्रोवर जैसा स्ट्रेंथ भी चाहिए अपर बॉडी में, शोल्डर्स पे।
टेक्निक भी चाहिए। हम्म।
सो ब-, बड़ा टेक्निकल गेम है if you want to really excel in it. अ, पहले नहीं पता होता क्योंकि, और बहुत लोग हैं मेरे ख्याल से जब, अ, Neeraj ने मेडल जीता था तो बड़े लोगों ने बड़ा कैजुअली बोल दिया था कि ये क्या है, भाला ही तो फेंकना है
नहीं नहीं नहीं, उसने इसने कहानी बताई थी ना कि मैं ऐसे ही गाँव में अ, फेंकता था जैवलिन, तो कई लोग अ, मतलब गाँव के आके बोले अरे इन्हें तो हम भी फेंक देंगे।
बस।
बोले ले फेंक के दिखाइए भाई।
जो फेंक <laughs>
बोले किसी का आँख में लगी, किसी के पाछे वो पाछे नहीं छूट गया वो, और किसी को आंगा बांगा जावे लचक पड़ गई, तो ये सब हुआ।
हाँ, लचक पड़ गई, हाँ, तो ये सारी चीज़ हुई थी।
हम्म।
तो Neeraj को गेम बड़ा टेक्निकल है, तो Neeraj को स्लोली स्लोली इंप्रूव करने लगा Neeraj इस जर्नी में।
हम्म।
Panchkula के बाद ये Patiala गया। अब Panchkula के अंदर ना आपको, अ, फैसिलिटीज़ तो मिल रही थी, बट आपका न्यूट्रिशन, आपके जो, अ, प्रोटीन वगैरह हो गए, कोई सप्लीमेंट्स हो गए, और एक कॉम्पिटिटिव नेचर जो था वो स्टेट लेवल तक ही था।
हम्म।
अब स्टेट लेवल के अंदर इसने एक्सेल तब तक करना स्टार्ट कर दिया था। He was doing very well in national competitions, under 16, under 14 competitions. आप रिकॉर्ड चेक करते हो, which I've quoted in the book also, वो <coughs> कंसिस्टेंटली, uh, गोल्ड जीत रहा है।
हम्म।
So he is doing pretty well. Uh, और इस माहौल के बीच में, uh, if he is doing well, एक नेचुरल कॉन्सिक्वेंस है, आपको सेलेक्टर्स ने, ए एफ आई ने, आपको साई ने, सबने पिक किया, and he selected for N I S, uh, Patiala. उस बीच में बड़े सारे लोग, जैसे एक जींद से एक प्लेयर थे राजेंद्र, तो राजेंद्र नरवाना के हैं, और Rajendra was one of the, मतलब बुक के अंदर मैंने क्लियर मेंशन कर रखा है, if I remember correctly, one of the first people to cross 80 metre mark in a javelin throw.
हम्म। अच्छा।
And Rajendra की कहानी भी बड़ी न्यारी है। मतलब आपको यू फील बैड ऑल्सो कि कैसे मतलब लड़का मतलब ही डिड 82 के पास कुछ का एंड इसके पास नेशनल रिकॉर्ड था। अभी he is training young students in Narwana who could very well who could do well in javelin he is training them तो उसी कहानी पढ़ने के लिए ज़रूर पढ़ना किताब, क्योंकि you you get to understand मतलब किताब के अंदर ना वो रिसर्च करते वक्त वो स्ट्रगल्स जो हैं सक्सेस स्टोरी देखते हैं।
hmm. कि मतलब सक्सेस स्टोरी तो ठीक है लेकिन एक फेलियर की भी अ,
हाँ। फेलियर क्या मतलब वो राजेंद्र भी कोई फेलियर थोड़ी है। राजेंद्र भी तो टॉप थ्रोवर है मतलब he is the national record holder for nine
भाई वो एक transformation जो नेशनल से इंटरनेशनल का होना है वो वाली।
हाँ तो national record holder for some time तो Rajendra but you know you see Neeraj का स्केल इस वक्त क्या बना हुआ है?
हम्म।
लाओ लश्कर the fame the money the career path सब कुछ उसके लिए clear and then on contrast you see कि राजेंद्र जो जिसने 82 मीटर के पास का जिसका रिकॉर्ड तोड़ा था, इन दोनों का ना एक कंपटीशन के लेवल हो गया था।
hmm hmm hmm
मेरे ख्याल उड़ीसा के अंदर लेवल हुआ था Neeraj और राजेंद्र का रिकॉर्ड अब राजेंद्र का जो रिकॉर्ड है Rajendra was also top player but Rajendra उसके कंपैरिजन में तो in terms of money in terms of success और in terms of fame comparison में नहीं है। और बड़ी चैलेंजिंग स्टोरी है and Rajendra came from much worse means than Neeraj.
हम्म।
मतलब ही केम फ्रॉम एब्सोल्यूट नथिंग कोई अपॉर्चुनिटी कुछ नहीं पता।
हम्म।
आप बस स्पोर्टिंग सिस्टम किसी ने बोला यहाँ पे ट्रेनिंग करने, यहाँ पे ट्रेनिंग कर ले। किसी कोच ने बताया अरे वहाँ पर शायद पॉलिटिक्स कम होगी, वहाँ पे ट्रेन कर ले। किसी ने बताया दिल्ली के अंदर थोड़ी ज़्यादा सहूलियत मिल जाएगी तो दिल्ली आ जा। तो गाँव देहात से निकला हुआ लड़का <clears throat> जिसके सामने कुछ भी मतलब अपॉर्चुनिटी जहाँ देखी बस उसने अपना गाड़ी का स्टेयरिंग वहाँ मोड़ लिया कि यहाँ पे सीखूँगा चीज़ें।
हम्म।
तो राजेंद्र के साथ भी ये कहानी हुई। तो एट उस टाइम पर राजेंद्र जी का सिलेक्शन हो चुका था। राजेंद्र का सिलेक्शन था इधर ये पटियाला नेशनल कैंप में था।
हम्म।
तो राजेंद्र ने भी कुछ लोगों को बोला कि भाई ये लड़का है, अच्छा ब्राइट लड़का है, आप इसको कैंप में, नेशनल कैंप में ले लो। तो उसने भी रेकमेंड किया था। Other I am not discounting के जो ऑफिशियल्स थे ए एफ आई के, एस आई के, जो ऑफिशियल्स ने कुछ नहीं किया, ऑफिशियल्स ने भी किया, बट ये जो रिकमेंडेशन होती है ना, जो एक फेलो स्पोर्ट्स पर्सन या एक सीनियर स्पोर्ट्स पर्सन की आती है, वो बड़ी वैल्यूएबल होती है।
हम्म।
और वो हम यूजुअली जब हम स्पोर्ट्स की बात कर रहे होते हैं ना, हम कॉन्वर्सेशन में लेकर नहीं आते।
हम्म।
सीनियर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी गेम को प्रैक्टिस करने में, <clears throat> किसी भी गेम के अंदर, किसी भी स्पोर्ट के अंदर अच्छा करने में, क्योंकि जो सीनियर्स होते हैं यही आपको एक प्रॉपर डायरेक्शन दे रहे होते हैं, क्योंकि they are the ones who are suffering.
हम्म।
तो ये जो गुरु शिष्य परंपरा जो हम बोलते हैं ना, वो हमारे एजुकेशन सिस्टम में बच ना रही हो, बट ये स्पोर्ट्स के अंदर बच रही है।
हम्म।
बिकॉज यू सी कोचेज के बारे में भी ये बात आती है, कोचेज कंसिस्टेंटली चल रहे हैं, कोचेज के बारे में डिबेट भी आ जाती है, कोचेज की कहीं ईगो बैटल ना हो जाए, और कोचेज आर द वंस जो पॉलिटिकली भी जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है उसको भी डोमिनेट कर रहे होते हैं, वही संभाल रहे होते हैं कौन सा प्लेयर आगे बढ़ेगा।
हम्म।
सो कोचेज का भी एक अलग बड़ा गेम चल रहा होता है। उसी के साथ सीनियर प्लेयर्स का बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये सारे सीनियर्स थे और सीनियर्स ने डायरेक्ट करवाए, सीनियर्स ही लेकर गए Panchkula, सीनियर्स ही लेकर गए कि भाई लड़का अच्छा कर रहा है, इसको इधर ले आओ आप कैंप में। तो Neeraj आ गया फिर नेशनल कैंप पे।
हम्म।
नेशनल कैंप के अंदर फैसिलिटीज़ थी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की।
अच्छा।
वहाँ पर आपको खाना मिल रहा है, आपको फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, आपको स्टे ठीक मिल रहा है, आपको सप्लीमेंट्स मिल रहे हैं, आपको न्यूट्रिशन की ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं। Of course after a certain point जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं वो खुद ही अपना खाने वाने का अरेंजमेंट रखते हैं। जैसे साई का भी एक किस्सा हुआ था ना, इससे पॉपुलर हो गया था।
हाँ नरसिंह यादव का।
हम्म, तो बड़े सारे इस तरह के किस्से हैं। तो जितने भी स्टार प्लेयर्स हैं ना, ये अपने खुद का ही न्यूट्रिशन वगैरह at after a certain point कर लेते हैं। तो I am Sure अभी Neeraj Chopra भी वैसे ही कर रहे हैं।
hmm.
बट ये है कि Neeraj उस टाइम पे आ गया और इसे फैसिलिटी मिली और इसने औरों को देख देख कर सीखा और इम्प्रूव किया अपने आप को।
तो यहाँ तक कोई कोच नहीं है।
नहीं, coaches professional javelin professional coach नहीं मिल रहा कोई।
professional coach. हाँ।
तो यहाँ पर आकर प्रोफेशनल कोच के मामले में मिलना स्टार्ट होते हैं।
हम्म।
तो जो खुद जैवलिन प्लेयर्स हैं, तो एक कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर मेडल विनर थे काशीनाथ जी। तो काशीनाथ is now उस टाइम पर कोच लग गए थे, नेशनल कैंप के अंदर कोच लगे हुए थे जैवलिन के, उन्होंने इसे कोच किया। उस टाइम पे if I am right Werner Daniels भी थे, uh, जो कोच, वर्नर डैनियल्स नहीं, गैरी, गैरी कैल्वर्ट, गैरी कैल्वर्ट थे।
गैरी क्या हाँ। हम्म।
तो गैरी कैल्वर्ट ने भी इसकी गेम को इम्प्रूव करने में बहुत मदद की। वर्नर डैनियल्स ने बहुत इम्प्रूव करवाया गेम। फिर अभी जो इसके करंट कोच हैं क्लाउस बार्नोविच, उन्होंने, if I am pronouncing the name right, उन्होंने इसका गेम बहुत इंप्रूव कराया।
हम्म।
तो जो प्रोफेशनल कोचेस थे ना, जो जैवलिन थ्रोअर्स थे, वो इससे मिले हैं अब नेशनल कैंप में आने के बाद। इससे पहले जो भी ट्रेनिंग थी वो सीनियर्स से, सीनियर स्पोर्ट्स पर्सन से, सीनियर जैवलिन थ्रोवर से सीख रहा था।
हम्म।
कोई डेडिकेटेड जैवलिन कोच नहीं, और उसी के अंदर ये बहुत कुछ कर चुका था। मतलब Neeraj वाज ऑलरेडी अपनी उम्र के हिसाब से और अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से he was doing remarkably well.
Hmm.
And यही बात गैरी कैल्वर्ट ने भी अपने एक इंटरव्यू में बोली थी कि Neeraj is a natural. What he meant was कि is naturally a very good, he he'll excel as a javelin thrower, which he did. So ये बड़ी
तो उनके कंट्रीब्यूशन पर्टिकुलर क्या रहे होंगे या उन्होंने जो एडमिट किया? Neeraj ने भी बोला होगा कि भाई इसने मेरे को ये इस इस एरिया में इम्प्रूव करवाया, इसने मेरे को यहाँ पे मेरे को कमी लग रही थी, इन्होंने मेरे को इधर, क्योंकि कोचेस जब प्रोफेशनल इस लेवल के आते हैं तो they add a huge value, right?
Huge value, huge value. मतलब स्पोर्ट्स पर्सन अगर एक्सेल करता है तो वो इन्हीं माइनर माइनिंग नजिंग से करता है। मतलब
वही है ना आपका जो नेशनल है और एक इंटरनेशनल लेवल को जो पाटना है, वो डिफरेंस वो
हाँ, अब जैसे I tell you few instances के कैसे इंप्रूवमेंट हुआ।
हम्म,
अब जैसे अब मेरे को खड़ा होना पड़ेगा <laughs> दिखाने के लिए वो थ्रो बट ये समझना है जैसे राजेंद्र उस वक्त राजेंद्र और Neeraj नेशनल कैंप के अंदर ट्रेनिंग कर रहे हैं तो राजेंद्र ने he was able to tell him कि कैसे इसका जो राइट लेग है उसके अंदर जो टर्न आता है कि क्रॉस ओवर के टाइम पर क्रॉस ओवर is जब आप सीधा बॉडी आपकी ऐसे दौड़ रहे हो आप एंड आप धीरे से अपनी बॉडी अपर बॉडी टर्न करते हो to stretch your arm back कि आप थ्रो करने के लिए रेडी हो रहे हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस टाइम पर कितना गैप रहना चाहिए दोनों पाँव के बीच में उसकी जो ऑब्जर्वेशन है वो राजेंद्र ने ठीक करवाई थी।
हम्म। हम्म।
उसके शोल्डर पे ज़्यादा जोर पड़ रहा है या उसके एल्बो पे ज़्यादा जोर पड़ रहा है, ये सारा के सारा नजिंग की थी गैरी सर ने उसकी वो ठीक करवाई थी।
हम्म।
बीच में इसका बड़ा रेजिमेंट वो फिटनेस रेजिमेंट बहुत हार्ड हो गई थी जिस वजह से इसकी बॉडी पे भी इम्पैक्ट पड़ा था।
हम्म।
तो उसको चेंज करने के लिए क्लाउस ने मदद की इसकी। सो, जो नजिंग हुई है ना जो धीरे धीरे मतलब वन मीटर ऐड करना टू मीटर ऐड करना थ्री मीटर ऐड करना <coughs> वो बड़ी धीरे धीरे अलग अलग कोचेज ने ऐड किए।
हम्म। वही है ना वो वही डिसाइड होता है ना कि आप फर्स्ट पे आ रहे हो या एट्थ पे आ रहे हो है ना?
हाँ क्योंकि आपका you know competition is very hard और आपके कंपटीशन के बीच के अंदर कोई ऐसा नहीं है कि अभी दस मीटर का फासला है।
हम्म।
आपका फासला you know point five metre का हो गया आधे मीटर का हो गया इस तरह के आपके कंपटीशन के अंदर फासला रहता है।
और एक एक बात मैंने ये भी देखी है कि Neeraj जब कोई भी कंपटीशन में जब जैवलिन थ्रो करते हैं ना तो जो पहला थ्रो रहता है ना उसमें पूरी जान लगा देता है वो।
हम्म।
मतलब अटेम्प्ट्स काफ़ी हो, होते हैं उसमें से थ्री बेस्ट रहते हैं ना।
थ्री बेस्ट रहते नहीं ऐसा नहीं होता कि अलग अलग दो तरह के वो हैं कॉम्पिटिशन्स कि या तो आपके छः में से जो बेस्ट अटेम्प्ट होगा वो देखा जाएगा या कॉम्पिटिटिव के अंदर जैसे ओलंपिक्स में हुआ था कि आपको पहले सबको तीन अटेम्प्ट्स दिए क्वालिफाई किया फिर फाइनल्स के अंदर छः आपको अटेम्प्ट्स मिलते हैं उसके अंदर पहले जो थ्री अटेम्प्ट्स हैं उसके अंदर who is standing top charts उसमें से आप पहले टॉप लड़के निकल जाते हैं फिर then they are given the next three attempts so Neeraj की खास बात यह है और उसके थ्रोज के अंदर खास बात यह है कि वो एक तो ये बात क्लियर है कि बाकी सारे लोग कहीं पर कितना परफॉर्म करते हो Neeraj का बेस्ट निकलता है कॉम्पिटिशन्स में।
थ्री बेस्ट रहते हैं। हम्म। क्वालिफाई किया उसके बाद। हम्म। थ्री। हम्म। hmm. hmm. हम्म।
और ये Neeraj admits on his own कि और उसका बेटर निकलता है जब वो इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन पे होता है। क्योंकि वो फुल अपना उसका फोकस इस बात पे नहीं होता कौन देख रहा है कौन नहीं देख रहा उसका सिर्फ फोकस ये होता है कि उसका जो अपना परफॉर्मेंस है उसको मैक्सिमम देना है।
ये उल्टा है हमारे जो और जाते हैं खिलाड़ी वो यहाँ पे बहुत अच्छा करते हैं उसके बाद जाके फिर इंटरनेशनल लेवल पे कहीं ना कहीं लड़खड़ा जाते हैं।
आपका क्रिकेट पे रेफरेंस तो नहीं है आपका?
नहीं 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 मतलब बहुत सारे जो मेडल्स नहीं आए बारह तेरह मेरे को लग रहा था कि आ सकते हैं उसमें से पाँच छः तो ऐसे ही मिस हो गए ना।
हम्म। हाँ बट ये है कि Neeraj के साथ
प्रेशर आ जाता है या जो भी कुछ है आप उसको कुछ भी बोल लो।
हाँ तो Neeraj Neeraj के स्पोर्टिंग उसके अंदर ना ये बड़ी क्लियर दिखने को मिलती है कि यार खाम खां का प्रेशर नहीं लेता एंड सीधा सरल आदमी है।
दिल का साफ है, मतलब even with all this fame, you know, fame and, uh, जो दीवानगी हो गई है उसकी, उसके बाद ही वेरी ग्राउंडेड पर्सन। आप उसके साथ जब भी कॉन्वर्सेशन करते हो, बात करते हो, वो दिल खोल के बातें बताता है।
हम्म।
और उसको ये पता है उसे कि भाई बहुत लोग उससे फ़ोटो खिंचवाना चाहते हैं या बहुत लोग उसके साथ बैठना चाहते हैं, उसका टाइम चाहते हैं, पर वो ये भी जानता है कि उसके पास बहुत कम समय है। उसी को अकोमोडेट करने के चक्कर में उसका जो ट्रेनिंग सेशन है, जो अभी वो यूएस गया हुआ है, अ, वो ट्रेनिंग सेशन उसका डिले हो गया था। वही एक रीज़न है कि जैसे diamond league, I have written about it in the book also, कि डायमंड लीग बहुत बड़ा एक इवेंट होता है, अम, एथलेटिक्स इकोसिस्टम में।
हम्म।
तो उसको ओलंपिक्स के बाद उसे डायमंड लीग के अंदर जाना था, वो नहीं जा सका क्योंकि वापस आया तो स्वागत इतना भव्य हुआ हुआ है, लोग इतने दीवाने हुए हैं, लोग इतना मिलना चाह रहे हैं, अलग-अलग इवेंट्स में जाना है, तो उस चीज़ के अंदर मिस हो गया वो।
तो घर पे जाते थे जब लोग आते थे बहुत सारे।
लोग बहुत होते हैं, लोग बहुत मिलना चाह रहे हैं। क्यों है कि भाई मैं रात को साढ़े नौ बजे मिल रहा हूँ।
हम्म।
और दूसरी बात ये, ऐसा नहीं है कि Neeraj पूरा दिन फ्री रह रहा होता, Neeraj भी घर पे आता है तो बड़ा एकदम एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर Neeraj घर पे पहुंचा, उसके पास भी समय नहीं बच रहा क्योंकि सब कुछ उसे मैनेज करना है और उसे अपने अगले साल के कॉम्पिटिशन की भी तैयारी करनी है।
तो कोई मैनेजर रखा हुआ है या नहीं रखा हुआ है प्रोफेशनल? क्योंकि हम देखते हैं कि कहीं पे भी इंटरव्यू देने चले जाते हैं और फिर वो उस तरीके के वाक़या हुए कि वो नाच रही हैं और वो लड़कियां उसको मतलब अजीब अजीब तरीके के जो इंटरेक्शन हुए, कोई कुछ भी पूछे जा रहा है, तो उससे काफ़ी ऑकवर्ड भी हो गया था वो।
प्रोफेशनल मैनेजर, हम्म, हाँ, तो ये
तो ये सब मतलब जब मैनेज नहीं करते हो आप किसी को भी, मतलब कोई भी आ रहा है चलो हाँ बात कर लिया, तो उसमें दिक्कत आ जाती है।
सी इसके अंदर ना, and I have to laud this कि हमारे जब से स्पोर्ट्स के अंदर हमारे मेडल्स आने स्टार्ट हुए, some people in right time saw an opportunity in here, but एक रिमार्केबल रोल जो प्ले किया है वो जिंदल स्पोर्ट्स ने प्ले किया है।
हम्म।
तो जिंदल स्पोर्ट्स ने वो बनाया, इकोसिस्टम बताया, अ, जिंदल स्पोर्ट्स मैनेजमेंट, एक वही स्पोर्ट्स भी मैनेज कर रहे हैं, वो प्लेयर्स को भी मैनेज कर रहे हैं, वो फैसिलिटीज़ भी दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैं कोर्स ऑफ रिसर्च के अंदर हिसार गया था, तो हिसार के अंदर, अ, जो स्पोर्टिंग कॉम्प्लेक्स है, बॉक्सिंग रिंग देखो आप, जिम देखो, अरे ब्यूटीफुल सेटअप्स दे मेड।
हम्म।
तो जिंदल ने, अ, इसको मतलब he was directed to Jindal, uh, to Jindal by, I have written in the book, I am forgetting name.
और वो भी सीनियर प्लेयर्स का उसमें रोल होता है कि आप ये बंदा नया अच्छा कर रहा है, इसको आप स्पॉन्सरशिप दे सकते।
हाँ, किसको रेकमेंड करें स्पॉन्सरशिप्स, क्योंकि स्पॉन्सर हर कोई ढूंढ रहा होता है। See any sportsman who is doing fairly well ना, उसकी पहले फाइट हो रही होती है कि जल्दी से मेरे को कोई स्पॉन्सर मिल जाए, और उसी टाइम पे एक साइमल्टेनियस बैटल चल रही होती है कि मेरे को किसी तरह की कोई जॉब अश्योरिटी मिल जाए।
hmm. हम्म। हम्म।
तो job assurity, ही ज्वाइन दी आर्मी, स्पॉन्सर के नाम पे इसको 2015-16 के अंदर इसकी जिंदल स्पोर्ट्स से कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हुई थी। एंड वो कॉन्वर्सेशन जिन्होंने स्टार्ट की थी, अ, शायद अखिल कुमार है या मनोज कुमार है, बुक के अंदर लिखा है, बुक पढ़िएगा प्लीज़। <laughs> तो वो उस कॉन्वर्सेशन के बाद जिंदल से स्टार्ट हुई और जिंदल ने स्टार्टिंग के अंदर इसको थोड़ा थोड़ा इनिशियल सपोर्ट देना स्टार्ट कर दिया सप्लीमेंट्स पे।
हम्म।
बट जैसे जैसे इसका परफॉर्मेंस अच्छी बढ़ी तो जिंदल के पास एक एक्सेलेंसी प्रोग्राम है और जिंदल ने इसको रिहेबिलिटेशन के लिए भी मदद किया।
हम्म।
विजयनगर में इंडियन वो इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स है एक जिंदल का, वहाँ पे ही स्टेड। फिर जिंदल ने स्पोर्ट्स मैनेजमेंट के नाम पे, प्लेयर मैनेजमेंट के नाम पे कुछ लोग लगाए इसके साथ, तो वो एक इसके साथ एक मैनेजर की तरह ही काम कर रहे थे और उनकी बहुत सहूलियत रही है।
हम्म।
मतलब
तो वो लोग मैनेज करते हैं अभी भी, सोशल मीडिया हुआ या इंटरव्यू प्रोफाइल्स वगैरह कि भाई किसको एक्सेस देना है किसको नहीं, दे दे कंट्रोल।
अभी हम्म they see they don't control to stop anybody, but हाँ दे मैनेज वेल, हाँ they manage, they they of course manage.
नहीं नहीं, इन द सेंस कि मतलब दे मैनेज, राइट? Hmm.
And उसके अंदर Neeraj को भी उस वजह से काफ़ी मदद मिली है।
हाँ, तो वो ज़रूरी है ना, क्योंकि आप किसी को भी ऐसे ही मतलब कोई भी कांटेक्ट कर रहे हो और वो सब वो नहीं होना चाहिए ना, because वो आपके शेड्यूल के साथ आपके टाइमिंग के साथ काफ़ी गड़बड़ कर देता है।
सी वो ज़रूरी है, हाँ वो नहीं होता एब्सोल्युटली। एक जैसे फिजियो हैं इसके ईशान, वो उनकी शादी पे भी कुछ बीच में वीडियो भी वायरल हुई थी, उसकी शादी में डांस कर रहा था Neeraj, वो ईशान इसका फिजियो है।
हम्म। अच्छा वो वाला, हाँ हाँ।
इनफैक्ट जब इसको एल्बो इंजरी हुई थी
ओ हाँ।
कोविड के टाइम पर, कोविड से जस्ट पहले इसने क्वालिफाई किया था, उससे एक साल पहले he could not play, he was not playing in any sporting event क्योंकि इसके एल्बो में इंजरी थी और एल्बो की रिकवरी और रिहेबिलिटेशन चल रहा था, जिसमें जिंदल ने भी मदद की। उस टाइम पे जो सारा टाइम फिजियो साथ था वो ईशान था, और एज अ फ्रेंड जो साथ था वो मोनू था।
हम्म।
तो ईशान के ब्याह में नाच रहा था वो। <laughs> तो अब ईशान अभी उसके साथ ही है यूएस में जो उसकी ट्रेनिंग चल रही है।
बहुत लोगों ने वीडियो भी नहीं देखा होगा, गजब वीडियो है।
<laughs> तो वो दिखाना नीचे टोपरा डांस।
<laughs> Neeraj Chopra डांस।
सो ईशान जिंदल की तरफ से ही है and he is a physio and जो उसके साथ uh, हमेशा रहता है, क्योंकि now he is a top player in the country and जो टॉप स्कीम है uh, हमारी गवर्नमेंट की, तो टॉप स्कीम के अंदर भी he is a you know top player और उसकी मदद भी बहुत की है उस प्रोग्राम से।
hmm. ये यही ना।
नहीं ये तो पुराना वीडियो है।
ये पुराना है।
<laughs> ऐसे तो बड़े न्यारे न्यारे वीडियो है इसके।
गजब डांस करे छोरा है।
तो Neeraj का ये वीडियोस एंड और भी वीडियोस हैं।
हम्म।
ईशान के डांस पे तो जैसे मेरे को याद है, मैं भीम जी से बात कर रहा था तो भाई साहब से पूछा मैंने कि भाई अ, क्या लगता है मतलब Neeraj ट्रेनिंग कब से स्टार्ट करेगा, क्योंकि बहुत लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन है कि Neeraj तो इतना ये इंटरव्यूज़, इतने डिस्कशंस, इतने लोगों से मिलना और इतने पब्लिक इवेंट्स में जाने के अंदर कहीं अपने रास्ते से भटक ना जाए।
हम्म।
तो बोला वो कि बस शेरवानी उतरते ही, तो मेरे को लगा शेरवानी में कि ब्याह तो नहीं करा रहे आप इसका? <laughs> तो कहते ना आज ईशान की शादी है तो ईशान की शादी में जाएगा शाम को, बस फिर उसके बाद इनका वो हो गया।
हाँ।
एंड एक्चुअली वही हुआ था, ईशान की शादी हुई उसके कुछ टाइम बाद ये निकल गए ट्रेनिंग के लिए।
ठीक ठीक ठीक। हम्म।
आ, तो बड़ी इंटरेस्टिंग सा है जिसके अंदर
अच्छा, ये 2016 की आ, बहुत रो, रोमांचक कहानी है आ, कि 2016 में मैं पढ़ रहा था हिंदुस्तान टाइम्स में कि हमारा जो रियो ओलंपिक्स में एक गोल्ड आ सकता था और वो Haryana रोडवेज़ की वजह से नहीं आया। <laughs> तो भाई ये ये कहानी सच है या नहीं? क्योंकि मैंने उसमें पढ़ा कि Neeraj ने बताया कि उनको एक इंजरी हुई थी, छोटी सी थी शायद वो, आ, और फिर उन्होंने क्या किया, बहुत भारी गलती कर दी जीवन की कि Haryana रोडवेज़ में सफ़र कर रहे थे वो <laughs> और उसके बाद वो इंजरी बढ़ गई और फिर वो क्वालिफाई नहीं कर पाए।
बढ़ गई।
तो ये सच्चाई है क्या?
हाँ सी ये ज़रूर है कि चोट लगी थी एक, और उस चोट की वजह से उसमें जो रिकवरी थी उसमें थोड़ा टाइम लग गया।
हम्म। हम्म।
थोड़ा Haryana रोडवेज को कर दो गए <laughs> ठीक है, वो स्वाद लेने के लिए। बट ये ज़रूर है कि उस रिकवरी में टाइम लगा।
हाँ। हम्म।
और एक ना, so if you want to qualify for Olympics, आपको एक डेट से पहले एक वो क्वालिफिकेशन डेट मार्क मार्क्ड होती है, उस डेट से पहले आपको एक क्वालिफिकेशन मार्क क्रॉस करना होता है।
हम्म।
तो वो जो मार्क क्रॉस करना था Neeraj ने कुछ एक दिन बाद, मतलब वो डेट क्रॉस होने के दस पंद्रह दिन बाद उसने वो मार्क तो क्रॉस कर लिया था।
हम्म। हम्म।
एंड उस टाइम पे उसे बुरा लगा था कि यार मतलब मार्क तो क्रॉस हो गया, मैं ओलंपिक्स में जा सकता था।
हम्म।
But now that we look back, अगर उस टाइम पे कम्पीट करता तो शायद गोल्ड ना आता या आ भी सकता था। बट ये है कि कोई मेडल आ सकता था।
गोल्ड नहीं तो कोई मेडल आता।
बट ये जो है कि एज ए यंग बॉय जो इसने इस बार किया तो उसका मुकाबला ही नहीं।
हम्म।
तो ऑल्स, हाँ, all's well that ends well वाली बात है।
तो थोड़ा पीक पे अभी पीक हुआ है परफॉर्मेंस। चलो भाई, आ, सब लोग आ, जो पढ़ना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं Neeraj Chopra की स्टोरी में, बहुत अच्छी पुस्तक है, पढ़िए। धन्यवाद Arjun आने के लिए और बात करने के लिए। Thank you man.
Thank you very much यार, बहुत मज़ा आया। एंड आप कॉन्वर्सेशन कंटिन्यू रखते हैं।
जी बिल्कुल, मिलते रहेंगे।
जय श्री राम।
जय श्री राम।